सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope each and every one of you is doing absolutely great. My name is Vipin Kumar Sharma and I am your biology mentor. और आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं Mind Map सीरीज के अंदर एक बहुत ही ज्यादा amazing chapter from examinations point of view, that is morphology of flowering plants. हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं अबाउट द प्लांट किंगडम और प्लांट के काफी सारे कैरेक्टरिस्टिक्स आई होप हम लोगों को याद हो चुके हैं। अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग flowering plants के ऊपर हमारा जो डिस्कशन है इसको थोड़ा सा रॉबस्ट बनाएंगे, यानी हमारे जो प्लांट्स थे जो फ्लावरिंग कर सकते हैं, जिन्हें हम प्यार से एंजियोस्पर्म्स बोलते हैं, इन एंजियोस्पर्म्स के ऊपर अब हम क्रिटिकल डिस्कशन करेंगे with the help of three different chapters. आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं पहला पॉइंट ऑफ डिस्कशन, यानी कि एंजियोस्पर्म्स जो है इनका एक्सटर्नल स्ट्रक्चर कैसा दिखाई देता है, इनकी पत्तियां बाहर से कैसी दिखाई देती हैं, इनकी स्टेम बाहर से कैसी दिखाई देती है, इनकी रूट बाहर से कैसी दिखाई देती है, इनका फ्लावर बाहर से कैसा दिखाई देता है। इन सारे के सारे कैरेक्टर्स को हम लोग पढ़ते हैं एक ब्रांच ऑफ बायोलॉजी के अंदर, that is called as morphology, जहां पर आप चीजों की बाहरी ऑर्गेनाइजेशन के बारे में चर्चा करते हैं। जैसे अगर आप मुझे देखेंगे तो आप आराम से मेरे कुछ कैरेक्टर्स बता पाएंगे, आराम से देख करके चीजों को समझ पाएंगे कि सर आपकी दाढ़ी बड़ी हो चुकी है, आप मुझे देखते ही बता देंगे, because that's an outer character. But आप बाहर से देख के ये नहीं बता पाओगे सर आपका हीमोग्लोबिन जो है वो लो हो चुका है। उसके लिए आपको बॉडी के अंदर डीप डाइव करना पड़ेगा, यानी कि आपको अब सेकंड टाइप का जो हमारा एनालिसिस है उसमें घुसना पड़ेगा, यानी एनाटॉमी के अंदर घुसना पड़ेगा, इंटरनल ऑर्गेनाइजेशन और स्ट्रक्चर को समझना पड़ेगा, जो कि हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर समझेंगे एनाटॉमी ऑफ flowering plants में। एंड देन आफ्टर हम लोग जब ट्वेल्थ क्लास की तरफ बढ़ जाएंगे, हम लोग बात करेंगे about the sexual reproduction of flowering plants, यानी रिप्रोडक्शन रिलेटेड जो एस्पेक्ट्स हैं उनकी हम लोग चर्चा शुरू करेंगे ट्वेल्थ क्लास की फर्स्ट यूनिट के अंदर। सो एंजियोस्पर्म्स को इसीलिए हमने जो प्लांट किंगडम चैप्टर था उसके अंदर बहुत डिटेल में नहीं पढ़ा था, बिकॉज ये जो एंजियोस्पर्म है इसको आप लोग अब इत्मीनान से पढ़ोगे तीन अलग-अलग चैप्टर के अंदर। आउटर ऑर्गेनाइजेशन आपको मैं आज बताऊंगा, एनाटॉमी मैं आपको अगले लेक्चर में बताऊंगा, and then after in coming unit मैं आपको सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में भी बताऊंगा कि एंजियोस्पर्म में सारी चीजें कैसे होती हैं। तो without any delay let's proceed towards our lecture and let's understand some of the most important concepts of morphology of flowering plants with the help of these amazing flowcharts, जो कि हमारी ही पब्लिकेशन की बुक से लिए हुए हैं, जो कि आपको बहुत हेल्प करेंगे। एंड जो भी चीजें यहां पर एडेड नहीं होंगी इन द मीडियन स्पेस आपको वो समझा समझा कर मैं आराम से बता दूंगा, तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं रहेगी। बस आपको इस लेक्चर को बहुत गौर से सुनना है और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को इनकलकेट करते हुए चले जाना है, राइट। बढ़ते हैं सबसे पहले टॉपिक की तरफ, जो कि है हमारा रूट।
अगर आप एक प्लांट को देखें तो बाहर से आपको root, stem, leaves, flowers, fruit, ये सारी चीजें दिखाई देती हैं और इन्हीं सारी चीजों के बारे में आज हमें चर्चा करनी है। काफी बार ये जो चीजें हैं, ये जो ऑर्गन्स हैं, ये नॉर्मल फंक्शंस अदा करते हैं, लेकिन काफी बार इनको अडेप्ट भी होना पड़ता है, इनको अपने आप को मॉडिफाई भी करना पड़ता है to do some additional functions. यानी रूट का काम क्या है, आपको क्या लगता है? रूट जो है वो आपके प्लांट के मोटे से तने को नीचे जमीन से जोड़ रही है, यानी इसका काम क्या एनकरेजमेंट का है, क्या अटैचमेंट का है? बिल्कुल है। रूट जो है इसका सरफेस एरिया बहुत ज्यादा रहता है, तो क्या इसका काम वाटर और मिनरल एब्जॉर्प्शन का है? बिल्कुल है। रूट जो है इसमें प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स यानी प्लांट हार्मोन्स की सिंथेसिस होती है, तो क्या इसका काम पीजीआर सिंथेसिस का है? बिल्कुल है। लेकिन क्या इसका काम ऑक्सीजन को अंदर लेने का है? अब आप सोचोगे ये थोड़ा डिफिकल्ट पॉइंट है। इसका यूजुअल काम तो आपका ऑक्सीजन और गैसियस एक्सचेंज का है ही नहीं, लेकिन in some conditions the roots need to behave like that कि वो आपका ऑक्सीजन भी अंदर ले पाए, राइट। तो थोड़ी बहुत मॉडिफिकेशंस और अडेप्टेशंस भी आपको morphology के अंदर देखने को मिलेंगी हर पार्ट की। काफी बार आपके लीव्स जो हैं वो आपके पतले पतले स्पाइन के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएंगे। काफी बार आपकी स्टेम जो है वो गोल गोल घूम करके टेंड्रिल के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगी। काफी बार आपकी रूट जो है वो जमीन फाड़ कर बाहर आ जाएगी जमीन के अंदर घुसने की बजाय, और गैसियस एक्सचेंज में हेल्प करने लगेगी। So some additional functions are also very important, right. तो यहां पर देखिए टाइप ऑफ रूट्स क्या होते हैं। सबसे पहले रूट के बारे में जानते हैं कि रूट क्या है। रूट क्या है आपका? एक अंडरग्राउंड स्ट्रक्चर है। Most of the time root is underground. Root क्या है आपका? अंडरग्राउंड होता है मोस्ट ऑफ द टाइम्स, है ना। कुछ केसेस में जो कि आज मैं आपको बताऊंगा उनमें रूट जो है जमीन फाड़ करके बाहर भी निकल सकती है और आपका उल्टी डायरेक्शन में ग्रो करना स्टार्ट कर देती है। तो अगर आप यहां पर जमीन की एक लेयर बनाना चाहो, अगर आप यहां पर जमीन की एक लेयर बनाना चाहो तो आप कहोगे भैया रूट जो है ना इसके अंदर उगती है, जमीन के अंदर, यानी धरती की तरफ उगती है। तो रूट को आप क्या बोलते हो? रूट को आप बोलते हो पॉजिटिवली जियोट्रॉपिक। पॉजिटिवली जियोट्रॉपिक, जमीन के अंदर, जमीन की साइड ये उग रही है रूट, तो पॉजिटिवली जियोट्रॉपिक है। और सन अगर ऊपर की साइड है तो सन के अपोजिट डायरेक्शन में उग रही है, यानी नेगेटिवली फोटोट्रॉपिक है, नेगेटिवली फोटोट्रॉपिक है। जबकि यहां पर अगर आप एक स्टेम ड्रॉ करना चाहो, यहां पर अगर हमारी स्टेम ड्रॉ हम लोग कर दें तो स्टेम जो है ये ऊपर की साइड उग रही है, यानी ये सन की तरफ उग रही है। अगर ये दोस्त हमारे सन की तरफ उग रही है तो इसे हम क्या बोलेंगे? पॉजिटिवली फोटोट्रॉपिक, पॉजिटिवली फोटोट्रॉपिक। और ये जमीन से उल्टी जा रही है, जमीन की उल्टी दिशा में ग्रो कर रही है, तो इसे हम क्या बोलेंगे? नेगेटिवली जियोट्रॉपिक।
तो हमारी रूट का सबसे पहला जो आपका नेचर हो गया वो क्या है कि ये पॉजिटिवली जियोट्रॉपिक है, यानी कि अंडरग्राउंड है, है ना। पॉजिटिवली ये क्या है, जियोट्रॉपिक आपको देखने को मिलेगी। एंड नेगेटिवली फोटोट्रॉपिक है, सन के अपोजिट डायरेक्शन में ये ग्रो कर रही है। अब ये जो रूट है ये अलग-अलग टाइप की हो सकती है। काफी बार क्या हो सकता है कि ये जो रूट है मेरे दोस्त, ये आपकी एक मोटी सी प्राइमरी रूट है और इसी के ऊपर आपकी ब्रांचिंग हो जाती है। आपकी सेकेंडरी रूट और टर्शरी रूट जो है वो आपकी इस प्राइमरी रूट के साथ साथ क्या कर जाती हैं, अराइज कर जाती हैं। ठीक है, this is called as a tap root system, जहां पर एक मेन प्राइमरी रूट है और उसी पर सेकेंडरी और टर्शरी ऑर्डर की रूट्स आ जाती है। Second type of root is fibrous root. वहां पर क्या है, प्राइमरी जो ये रूट है ना, मेन जो रूट है ये वाली आपकी जो टैप रूट थी, ये आपकी शॉर्ट लिव्ड होती है, यानी छोटे टाइम के लिए आपकी उगी हुई रहेगी, बाद में ये आपकी गायब हो जाएगी एंड इस वाले रीजन पर बहुत सारे फाइबर्स आ जाएंगे जस्ट लाइक दिस, तो ये फाइबरस रूट बन जाएगी। And third different type of root जो है वो है एडवेंटिशियस रूट, यानी जब आप देखते हैं रूट सिस्टम तो ये कहां से अराइज होता है, आपका रेडिकल से। एक जो आपका एम्ब्रियो है उसके रेडिकल से रूट निकलती है, प्लूम्यूल से शूट निकलती है, राइट। तो अगर रेडिकल से रूट निकल रही है तो वो टैप या फाइब्रस रूट होगी, लेकिन अगर वो अदर देन रेडिकल किसी और पार्ट से निकल रही है, जैसे आपने बनियान ट्री देखा होगा, आपने बरगद का पेड़ देखा होगा कि वहां ऊपर से नीचे की साइड स्टेम से अटैच्ड काफी सारे रूट्स पाए जाते हैं, तो वो क्या है, वो तो रेडिकल से अराइज नहीं हो रहे, then that is a special case of root called as adventitious root. Monstera वगैरह के अंदर भी इस प्रकार की रूट्स पाई जाती हैं। तो एक बार बात कर लेते हैं भैया कि रूट कितने टाइप की हुई, कहां कहां पाई गई। टैप रूट सिस्टम जो है ज्यादातर डायकॉट प्लांट के अंदर पाया जाता है, है ना। प्राइमरी रूट जो है यहां मेन रहेगी और इसकी ब्रांचेस जो है वो यहां पर पाई जाएंगी। प्राइमरी रूट रहेगी, इससे फिर आपकी सेकेंडरी रूट निकल सकती है एंड देन आपकी टर्शरी ओरिजिन की रूट निकल सकती है। ये सारे मिलकर के क्या बनाएंगे, आपका टैप रूट सिस्टम तैयार करेंगे। ज्यादातर डाइकॉट के अंदर ये आपको देखने को मिलेगा। फाइब्रस रूट सिस्टम जो है ये ज्यादातर आपको मोनोकॉट के अंदर देखने को मिलेगा और यहां पर जो स्टेम का बेस है, ये जो स्टेम है इसके बेस से प्राइमरी रूट ना निकल करके वो शॉर्ट लिव्ड होती है तो थोड़ी देर में गायब हो जाएगी और बहुत सारे फाइबर्स निकल जाएंगे, जैसे कि आपका वीट के अंदर, मोनोकॉट्स के अंदर ये क्या हो जाएगा, आपका फाइब्रस रूट सिस्टम हो जाएगा। अदर देन दैट अगर आप एडवेंटिशियस रूट की बात करते हो तो एडवेंटिशियस रूट जो है अदर देन रेडिकल किसी भी पार्ट से निकल सकता है, जैसे आपका बनियान ट्री के अंदर, आपका ग्रासेस के अंदर, आपका मॉन्स्टेरा के अंदर। ये तीनों एग्जांपल्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ये आपको देखने को मिलते हैं एडवेंटिशियस रूट के एग्जांपल्स। अब अगर आप बात करें रूट के रीजन्स कौन-कौन से हैं, तो रूट के इंपॉर्टेंट रीजन्स को हम लोग यहां पर मार्क कर लेते हैं। अगर आप रूट की बात करें तो रूट की जो टिप है इसको हम लोग क्या कहते हैं, रूट कैप कहते हैं।
और रूट कैप एक थिम्बल लाइक स्ट्रक्चर है। रूट कैप के दो काम है आपका, एक तो जमीन के अंदर रूट को बहुत डीपली पेनिट्रेट कराना, यानी जमीन के अंदर penetration, and second important thing is कि मेन जो आपका रूट का पार्ट है जिसके ऊपर कैप लगी हुई है, कैप उस रूट के टर्मिनल पार्ट को प्रोटेक्ट भी तो करेगी। तो protection and making the way through soil, ये दो काम है आपकी रूट कैप के। और यहां पर अब मेन मेन रीजन आते हैं, जैसे रीजन ऑफ मेरिस्टेमेटिक एक्टिविटी। आपकी रूट जो है उसमें एक रीजन आता है रूट एपिकल मेरिस्टम, रूट के एपेक्स पे सेल्स पाए जाते हैं। एंड सिमिलरली शूट के एपेक्स पर भी ऐसे कुछ सेल्स होते हैं जिन्हें आप शूट एपिकल मेरिस्टम कह सकते हो। तो पूरा प्लांट कभी भी डिवाइड नहीं करता, प्लांट के अंदर कुछ चुनिंदा सेल्स होते हैं जो कि डिवाइड करते हैं। यहां पर अगर आप देखेंगे तो आपके जो चुनिंदा सेल हैं ये हैं रूट एपिकल मेरिस्टम के सेल। तो इसे कहा जाता है रीजन ऑफ मेरिस्टेमेटिक एक्टिविटी, यानी ये सेल बार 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 डिवाइड करेंगे। अगर इन सेल्स को बार बार डिवाइड करना है तो इन सेल्स की सेल वॉल जो है वो थिन होगी। अगर थिक हो जाएगी तो सेल फ्लेक्सिबल नहीं रहेगा, डिवाइड नहीं कर पाएगा। तो सेल वॉल थिन होगी, इनके अंदर खाने पीने का मटेरियल भरपूर होगा क्योंकि सेल डिवीजन रिक्वायर्स एनर्जी। तो यहां पर अगर आप देखेंगे रीजन ऑफ मेरिस्टेमेटिक एक्टिविटी में छोटे छोटे सेल्स हैं क्योंकि इनको जल्दी जल्दी डिवाइड करना है, थिन वॉल्ड सेल है और उसके बाद इनमें खाने पीने का माल जो है एकदम भरा हुआ है। इस रीजन ऑफ मेरिस्टेमेटिक एक्टिविटी के ऊपर होता है रीजन ऑफ इलोंगेशन। अब नाम ही है रीजन ऑफ इलोंगेशन, तो रीजन ऑफ मेरिस्टेमेटिक एक्टिविटी ऊपर की साइड सेल्स ऐड करती रहती है और वो सेल क्या हो जाते हैं, साइज में कंपैरेटिवली बड़े हो जाते हैं क्योंकि रीजन ऑफ मेरिस्टेमेटिक एक्टिविटी में सेल स्मॉल थे। तो अब ये क्या करेंगे, टाइमली बड़े होते चले जाएंगे, यानी कि इलोंगेटेड होते चले जाएंगे। एंड उसके बाद आपका आता है region of maturation. Region of maturation में क्या हो जाएगा, नाम ही है मैच्योरेशन, यानी यहां पर सेल्स आकर के क्या हो जाएंगे, डिफरेंशिएट हो जाएंगे, एक पर्टिकुलर काम को अच्छे तरीके से ये करने लग पड़ेंगे, ठीक है। और इस रीजन ऑफ मैच्योरेशन में एक सिंपल सी याद करने की ट्रिक है, जब आप मैच्योर होते हो तो आप में भी you know axial hairs आ जाते हैं, प्यूबिक रीजन में हेयर्स आ जाते हैं, दाढ़ी मूछ आ जाती है लड़कों के केस में, राइट। तो मैच्योरेशन में आपके जैसे हेयर्स निकल आते हैं, वैसे ही यहां पर रीजन ऑफ मैच्योरेशन में भी रूट हेयर्स प्रेजेंट होंगे, राइट। रूट हेयर्स प्रेजेंट है तो ये सरफेस एरिया को बढ़ाते हैं, जिससे कि वाटर और मिनरल का एब्जॉर्प्शन आपका बेहतर और एफिकेट वे में हो पाए। तो ये आपके तीन रीजन्स थे। सबसे कोने पे तो आपका रूट कैप है, वो किस रीजन को प्रोटेक्ट कर रहा है, रीजन ऑफ मेरिस्टेमेटिक एक्टिविटी को। तो सबसे पहला region, region of meristematic activity, उसके ऊपर रीजन ऑफ इलोंगेशन जहां सेल्स लंबे हो जाएंगे, उसके ऊपर रीजन ऑफ मैच्योरेशन जहां पर रूट हेयर्स निकल जाएंगे और आपके जो एब्जॉर्प्शन का काम है वो ये रीजन कर देगा।
अब अगर आप देखें तो रूट का नॉर्मल फंक्शन क्या है भाई, है ना? रूट का नॉर्मल फंक्शन क्या है? मैंने आपको बताया था वाटर और मिनरल एब्जॉर्ब करना, क्योंकि सरफेस एरिया ज्यादा है, आपके स्टेम को अटैच करना जमीन से, एनकरेजमेंट करना, आपका स्टोर करना काफी बार रिजर्व फूड मटेरियल, है ना, और इसके बाद प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर यानी प्लांट हार्मोन को सिंथेसाइज करना, ये काम भी आपका क्या है, रूट का काम है। तो ये तो आपके नॉर्मल फंक्शंस हो गए, लेकिन रूट आपकी जब मॉडिफाई हो जाएगी, जब अडेप्ट कर जाएगी, तब कौन से फंक्शन कर सकती है, लेट्स टॉक अबाउट दैट। अगर आप देखेंगे तो यहां पर मॉडिफिकेशन ऑफ रूट में काफी बार रूट जो है प्रॉपरली फूड स्टोरेज करती है, यानी देखो खाना आपके लीफ में बना और सारे के सारे प्लांट पार्ट्स में चला गया, स्टेम में भी गया, रूट में भी गया, तो रूट में बाय डिफॉल्ट थोड़ा बहुत फूड तो हमेशा स्टोर होगा ही। लेकिन क्या रूट एकदम फुल फ्लेजेड वही काम कर रही है? ऐसे भी कुछ केसेस हैं, जैसे आपका कैरेट और टर्निप के अंदर आपका गाजर है, आपका शलगम है, इनकी जो टैप रूट्स है ये आपका फूड स्टोर कर सकते हैं। एंड सिमिलरली स्वीट पोटैटो के अंदर यानी शकरकंदी के अंदर आपका एडवेंटिशियस रूट है, तो यहां पर जो एडवेंटिशियस रूट था ग्रास मॉन्स्टेरा बनियान ट्री, यहां पर आप लोग स्वीट पोटैटो भी ऐड कर सकते हैं कि इसके अंदर भी एडवेंटिशियस रूट आपकी होती है। तो ये आपका पूरा का पूरा काम यहां पर हमें देखने को मिल गया। सपोर्ट की अगर आप बात करें तो बनियान ट्री जो है इसमें प्रॉप रूट्स पाई जाती हैं, आपको अच्छे तरीके से पता है। इन रूट्स का स्पेशल नाम है प्रॉप रूट, जो कि बनियान ट्री इतना भारी जो होता है उसको सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए स्टेम से जमीन को कनेक्ट करती है। एंड देन आपका मेज और शुगर केन है जिसमें क्या पाई जाती है, स्टिल्ट रूट पाई जाती है। समझ लीजिए गन्ना है तो गन्ने की जमीन के पास जो सबसे पहली पोरी है ये क्या करेगी, आपकी ऐसे ऐसे रूट्स जमीन में गड़ा देगी जिससे गन्ना आपका स्टेबली खड़ा रहे। इसे हम स्टिल्ट रूट कहते हैं। मेज यानी मक्का के अंदर भी सेम चीज होती है। रेस्पिरेशन के लिए मैंने क्या बताया था, गैसियस एक्सचेंज के लिए काफी बार जो आपकी रूट्स हैं जमीन से बाहर भी आ सकती हैं, जैसे राइजोफोरा के अंदर न्यूमेटोफोर जो है ये जमीन से बाहर आ जाते हैं, यानी यहां पर रूट क्या हो जाती है आपकी नेगेटिवली जियोट्रॉपिक हो जाती है। रूट कैसी थी भैया, पॉजिटिवली जियोट्रॉपिक थी ना, रूट कैसी थी, पॉजिटिवली जियोट्रॉपिक थी, लेकिन यहां पर क्या हो गई मेरे भाई, नेगेटिवली जियोट्रॉपिक हो गई, जमीन से बाहर आ गई, क्योंकि मार्शी एरियाज में पाए जाते हैं, ऑक्सीजन की कमी है वहां पर, ऑक्सीजन लेने के लिए ये जमीन से बाहर आके अपना काम करना स्टार्ट कर देती है। Right, this is about root कि रूट कितने टाइप की है, रूट का नॉर्मल फंक्शन क्या है, रूट अगर मॉडिफाई हो जाए तो उसका काम क्या है, एंड रूट का स्ट्रक्चर किस हिसाब का है। Now let's proceed forward towards the stem. अब स्टेम जो है ये आपकी क्या है, एरियल होती है।
एरियल मतलब हवा में उगती है ना, हवा में पाई जाती है, मतलब आपका जमीन से ऊपर पाई जा रही है, जमीन के नीचे नहीं है, अंडरग्राउंड नहीं है, ये आपका एरियल पार्ट माना जाता है। अगर आप देखें तो स्टेम जो है इसमें काफी सारी मॉडिफिकेशंस हो सकती हैं। स्टेम का मेन काम क्या है? ब्रांचेस को गिव राइज करना है ना। तो सबसे पहले मेन काम देख लेते हैं। स्टेम का मेन काम क्या माना जाता है दोस्त? स्टेम का मेन काम माना जाता है ब्रांचेस को गिव राइज करना, क्योंकि स्टेम ही वो रीजन है जो कि आपको स्ट्रेंथ और सपोर्ट प्रोवाइड कर रहा है पूरे पेड़ को, एंड यहीं से आपकी ब्रांचेस अराइज कर रही हैं, सारे के सारे पार्ट्स को सपोर्ट मिल रहा है, ठीक है। It conducts water minerals and photosynthates, यानी नीचे से जो वाटर मिनरल एब्जॉर्ब हुआ है वो रूट से एब्जॉर्ब तो हो गया, लेकिन ऊपर वाले पार्ट तक कैसे पहुंचेगा? लीफ तक। बीच में स्टेम नाम का रीजन है जो उसे कंडक्ट करेगा, जिसमें पाइप्स बिछे हुए हैं जाइलम नाम के, ठीक है। It provide support and protection, है ना, सपोर्ट तो ये प्रोवाइड करेगा ही बिकॉज मेन पार्ट है ये तना है। And it modified for storage and perform vegetative propagation. काफी बार ऐसा होता है कि एक पर्टिकुलर प्लांट की स्टेम काट करके आप उसे दोबारा भी उगा सकते हो। फॉर एग्जांपल रोज का एक प्लांट है अगर आपके घर के पास, what you can do is you can cleave a stem part of that rose plant. आप जमीन में उसे उगाइए उस डाली को, एंड आपको एक नया रोज प्लांट मिल जाएगा। यानी ये वेजिटेटिव प्रोपेग्यूल की तरह भी काम करते हैं और ये चीजों को परपेचुएट कराने में, प्रोपेगेट कराने में भी हेल्प करते हैं। So these are some normal functions जो कि स्टेम के हमें पता है, बट काफी बार ये मॉडिफाई हो जाते हैं। And what are those modified functions, ये हमें याद करने हैं। And this article is really important. आप मान के चलिए मेरे दोस्त, यहां से आपका क्वेश्चन आता ही आता है। हर ऑल्टरनेट ईयर पे यहां से क्वेश्चन देखने को मिलता है। कहां कहां से क्वेश्चन मिलेगा मैं आपको एग्जैक्टली भी बता दूंगा, उस पॉइंट को याद कर लेना। सबसे पहले फूड कौन स्टोर कर सकता है अंडरग्राउंड स्टेम में? पोटैटो जो जमीन के अंदर मिलता है। अब पोटैटो का जो कलर है, उसके छिलके का जो कलर है, उससे मिलती जुलती काफी चीजें हैं यहां पर, जैसे कि आपका जिंजर, ठीक है, टर्मरिक भी आपका गोल मटोल दिखता है, जब वो हल्दी पिसके आती है हमारे पास तब वो अलग फॉर्मेट में होती है, जब वो जमीन से निकलती है तब वो अलग फॉर्मेट में होती है। हमेशा याद रखना है वो भी जमीन से निकलेगी, ठीक है। तो अंडरग्राउंड में आप याद कर सकते हो, जमीन कंद नाम ही है, जमीन कंद तो जमीन से निकलेगी। एंड कोलोकेसिया आपका अरबी जैसा दिखता है, तो कोलोकेसिया हो गया, जमीन कंद हो गया, आपका जिंजर हो गया, टर्मरिक हो गया, पोटैटो हो गया। ये क्या करते हैं? अंडरग्राउंड स्टेम्स हैं, ये मॉडिफाइड स्टेम्स हैं जो कि फूड स्टोरेज करते हैं, क्योंकि आप आलू में खुद आलू को ही खा रहे हो ना, so that is a ground part, वो मॉडिफाइड स्टेम थी जो ग्राउंड के अंदर दब गई थी एंड उसको आप निकाल करके खाते हो। स्टेम टेंड्रिल हमेशा याद रखना है, टेंड्रिल दो टाइप की होती है। जब मैं आपको लीफ पढ़ाऊंगा अगली स्लाइड में तो भी मैं आपको टेंड्रिल बताऊंगा। आपको एग्जाम्पल्स याद करने हैं कि कौन सा स्टेम टेंड्रिल है, कौन सा लीफ टेंड्रिल है।
यहां पर कंफ्यूजन आती है, यहां से क्वेश्चन बनेगा। अगर स्टेम टेंड्रिल की बात करी तो एग्जाम्पल याद करने हैं जी जी। जी का मतलब क्या है? जी का मतलब है आपका ग्रेप वाइन, यानी अंगूर की जो बेल है वो स्टेम टेंड्रिल है। As well as gourds, gourds में कौन आ गया आपका? बॉटल गार्ड आ गया, लौकी आ गई है ना, आपका राउंड गार्ड आ गया छोटा छोटा, आपका टिंडा आ गया, मतलब आपके कद्दू आ गए, आपका वाटरमेलन आ गया, राइट। ये सारी जो चीजें हैं आपकी तोरई, लौकी, टिंडा, कद्दू, वाटरमेलन, ये सारी चीजें जो है, खीरा, ये सारी चीजें आपकी किसमें आ गई? गॉड में आ गई। तो गॉड में क्या आ गया आपका? खीरा आ गया, कद्दू आ गया, वाटरमेलन आ गया, और ग्रेप वाइन में भी आपका क्या आ गया? ग्रेप आ गया। ये स्टेम टेंड्रिल है। तो आप बोलोगे सर जो मटर में टेंड्रिल होती है वो क्या है? वो लीफ टेंड्रिल है भाई। वहां पर लीफ मॉडिफाई होकर टेंड्रिल बना रही है, यहां पे स्टेम मॉडिफाई होकर टेंड्रिल बना रही है, याद रखना है। सिमिलरली जब आप थॉर्न की बात करोगे, कांटों की बात करोगे, तो यहां पर बीसी के अंदर यानी बोगनवेलिया और सिट्रस के अंदर आपका स्टेम जो है वो मॉडिफाई हो रही है कांटे बनाने के लिए। लेकिन आप कैक्टस के कांटों की बात करोगे तो लीफ मॉडिफाई होगी कांटे बनाने के लिए, हमेशा याद रखना है, ठीक है। फाइलोक्लेड की अगर आप बात करें, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, डबल स्टार मार्क कर रहा हूं। फाइलोक्लेड जो है यहां पर आपका स्टेम जो है वो लीफ का काम करने लग जाता है। जैसे ओपुंशिया के अंदर यानी आपका कैक्टस के अंदर स्टेम आपकी फ्लैट हो जाती है। आपने कैक्टस देखा है ना, ऐसे फ्लैट सा रहता है, टू डी रहता है ऐसा। एक पेपर को मोटा कर दिया हो, समझ लो बीस पच्चीस पेपर की शीट साथ में लगा दी हो, तो ऐसा फ्लैट सा स्ट्रक्चर रहता है, राइट। ऐसा यहां से कांटे वाटे निकले रहते हैं। तो फ्लैट जो स्ट्रक्चर है that is opuntia. And euphorbia में जो स्ट्रक्चर है ये कैसा रहता है? सिलेंड्रिकल रहता है, यानी ऐसा गोल सा स्ट्रक्चर रहता है, ठीक है। तो ये सवाल पूछा जाता है कि अगर आपका फाइलोक्लेड फॉर्मेशन हो रही है, यानी आपका लीफ का काम कर रहा है कौन? आपका स्टेम, तो फिर आपकी शेप कैसी है? फ्लैट होगी ओपुंशिया के अंदर, सिलेंड्रिकल होगी आपकी यूफोर्बिया के अंदर। वेजिटेटिव प्रोपेगेशन यानी कि आपका अब चीजों को प्रोपेगेट कराने के लिए और ज्यादा रिप्रोड्यूस कराने के लिए, परपेचुएट कराने के लिए क्या-क्या चीजें इस्तेमाल करी जा सकती हैं। तो सबसे पहले तो यहां पर आता है मिंट और जैस्मिन का स्टोलन। मिंट और जैस्मिन का स्टोलन, स्टोलन क्या होता है? जैसे समझ लीजिए आपकी एक स्टेम है, एक नई स्लाइड ले लेते हैं। समझ लीजिए ग्राउंड पार्ट है, आपकी एक स्टेम है, ये इसकी रूट है। तो यहां पर क्या होता है, एक स्टेम का पार्ट जो है वो आपका ऐसे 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 हवा में ग्रो करता है, एंड then जैसे ही वो जमीन पर डिप होगा वो अपना क्या कर लेगा, रूट सिस्टम बना लेगा, एंड यहीं से आपका शूट सिस्टम भी अराइज हो जाएगा। तो this particular part is called as stolon, जो कि किसमें पाया जाता है आपका मिंट और जैस्मिन में पाया जाता है। अगर आप देखें तो आपको रनर देखने को मिल सकता है ग्रास एंड स्ट्रॉबेरी में। आपको पता है घास जो है वो जानवर खा पी के चले जाते हैं, लेकिन फिर भी ग्रास और स्ट्रॉबेरी उग जाती है बहुत अच्छे तरीके से।
है ना, क्योंकि उनमें इंटरकैलरी मेरिस्टम भी पाया जाता है। एंड यहां पर इनके छोटे-छोटे पार्ट अगर अलग-अलग जगह पर गिरते हैं तो वो नई ग्रासेस को भी जन्म दे सकते हैं। ऑफसेट जो है मेरे भाई, ये आपका एक्वेटिक प्लांट में पाया जाता है, जैसे कि पिस्टिया और आइसोनिया। पिस्टिया और आइसोनिया में कौन सी अरेंजमेंट होती है ये मैं आपको बता देता हूं। पिस्टिया और आइसोनिया आपके कैसे दिखाई देते हैं? ऐसे आपका ऊपर प्यारे से लीव्स का एक झुंड होगा और नीचे क्या है, रूट होंगे। सिमिलरली ऊपर ऐसे ही प्यारे से लीव्स का झुंड और नीचे आपकी रूट, ठीक है। और इनके बीच में क्या रहेगा मेरे भाई, इनके बीच में आपका ऑफसेट रहेगा, ठीक है। अब ये ऑफसेट इनको इतना ज्यादा परपेचुएट कराने में हेल्प करता है कि अगर आइसोनिया कहीं पर उग जाए किसी वाटर बॉडी के अंदर, तो सिर्फ आइसोनिया या आइसोनिया आपको दिखाई देते हैं। ये बहुत तेजी से ग्रो करता है और पूरे के पूरे वाटर सरफेस लेवल को कवर कर लेता है, जिससे सनलाइट नीचे के ऑर्गेनिजम्स को नहीं मिल पाती, ऑक्सीजन भी ये सारा का सारा पानी से विड्रॉ कर लेता है, तो बचे हुए सारे ऑर्गेनिज्म, सारी मछलियां जो है, सारे प्लांट्स जो है वहां के, वो डेड होने लग जाते हैं। ऑफसेट आपको देखने को मिलता है किसमें, पिस्टिया और आइसोनिया के अंदर। And then the last one is your sucker. Sucker क्या है, एक तरीके से आप बोल सकते हैं कि स्टोलन का थोड़ा सा उल्टा पार्ट है। इसमें क्या है कि नीचे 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 जमीन में आपकी स्टेम का थोड़ा सा पार्ट ग्रो करेगा एंड ऑब्लिकली यानी टेढ़ा एकदम क्या हो जाएगा, जमीन से बाहर निकल जाएगा। एग्जाम्पल इसके क्या हो जाएंगे, पीसीबी यानी आपका पाइनएप्पल, बनाना एंड क्राइसेंथेमम। एक बार बनाकर दिखा देता हूं कि समझ लीजिए ये आपका ग्राउंड लेवल है। अगर ये आपका ग्राउंड लेवल है, ये आपकी पहले से स्टेम उगी हुई थी, ये आपकी रूट्स है यहाँ पर, तो क्या हुआ, एक स्टेम का पार्ट नीचे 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 आपका ग्रो करता गया एंड ऑब्लिकली यानी आपका टेढ़ा जो है निकल गया यहां से, एंड यहां पर इसने क्या बना लिया, स्टेम बना ली, एंड यहां पर इसने क्या बना लिया, रूट सिस्टम बना लिया, ठीक है। तो ये जो है आपका, ये आपका एक और वेजिटेटिव स्ट्रक्चर हो गया which is called as sucker, जिसका एग्जांपल क्या हो जाएगा आपका, pineapple, chrysanthemum and banana, banana, pineapple and chrysanthemum, right. इसे हम क्या बोलते हैं, सकर बोलते हैं। एग्जाम्पल हो जाएंगे इसका PCB, pineapple, chrysanthemum and banana. तो ये क्या है, आपके मॉडिफिकेशंस हैं। किस चीज के मॉडिफिकेशंस है दोस्त, आपके स्टेम के मॉडिफिकेशन है। तो नॉर्मल क्या काम करता है स्टेम, ये हम जान चुके हैं। मॉडिफाइड वे में क्या काम करता है ये हम जान चुके हैं। मेन जो है वो है फाइलोक्लेड, मेन जो है वो आपका है सकर, ठीक है। और मेन जो है वो आपका अंडरग्राउंड स्टेम मॉडिफिकेशन, आलू, जिंजर, कोलोकेसिया, जमीनकंद एंड योर टर्मरिक। सीधा सीधा एग्जांपल से याद करने हैं।
ठीक है, लीफ की बात करते हैं। अब लीफ जो है इसको अगर हम एक बार बनाकर देखें तो हमें एक अच्छा खासा आइडिया लग जाएगा कि इसके पार्ट्स क्या है। अब ये समझ लीजिए एक स्टेम का पार्ट है, यहां पर जो है आपका लीफ रहेगा, तो ये लीफ की डंडी है, नीचे आपका लीफ बेस एंड ये ऊपर क्या बना रहा है आपका वेन एंड ये आपका पत्ता है। तो यहां पर क्या-क्या पार्ट्स आपको देखने को मिले, देखो लीफ बेस, लीफ का बेस है ये जो इसे स्टेम से अटैच कर रहा है, लीफ बेस, ये आपका पेटियोल है, डंडी है जो लीफ को फ्लटर करने में हेल्प करता है, तो ये लीफ को थोड़ा ठंडा रखता है एंड लीफ की पोजीशन को भी चेंज कर सकता है, जिससे ज्यादा से ज्यादा सनलाइट इस पे पड़े, ज्यादा से ज्यादा हवा इस पे पड़े, ठीक है। एंड ये आपका लमाइना है, लमाइना मतलब पेपर लाइक टू स्ट्रक्चर, तो ये आपका मेन जो आपको सरफेस दिखाई देता है दैट इज लमाइना। एंड यहां पर अगर आप देखेंगे तो आपका ये मेन वेन है और इससे क्या निकली रहेंगी, आपकी वेनलेट्स निकली रहेंगी, ठीक है। ये आपके तीन पार्ट्स हैं। तो पहला पार्ट है आपका लीफ बेस, फिर है आपका पेटियोल, फिर है आपका लमाइना। ये बात क्लियर हो गई। In some leguminous plant, leguminous plant का काम ही क्या है, लेग्यूम्स से रिलेटेड, यानी फूड स्टोर करने से रिलेटेड, तो चीजें इनमें मोटी मोटी होती हैं, ठीक है। तो लेग्यूमिनस प्लांट में जो लीफ बेस है ना, ये सूज जाता है और पल्विनस बना लेता है, ठीक है। जो लीफ बेस है ये सूज जाता है और स्वेल हो जाता है और ये क्या बना लेता है भैया, एक स्ट्रक्चर बना लेता है जिसको हम लोग क्या कहते हैं, पल्विनस कहते हैं, पल्विनस कहते हैं, ठीक है। और यहां पर देखिए लॉन्ग थिन फ्लेक्सिबल पेटियोल्स, यानी ये जो डंडी है ये लीफ ब्लेड्स को फ्लटर कराती है हवा में, जिससे कि वो क्या रह सके, ठंडी रह सके, एज वेल एज फ्रेश हवा जो है और ज्यादा से ज्यादा सनलाइट जो है वो आपकी लीफ तक पहुंच सके। वेन्स जो हैं और वेनलेट्स जो हैं, जैसे आप घर बनाते टाइम सरियों का एक नेटवर्क बनाते हैं, वैसे ही वेन्स और वेनलेट्स जो है आपकी पत्ती को क्या करेंगी, रिजिड बनाएंगी। प्लस स्टेम से जो आपके वाटर एंड मिनरल्स आ रहे हैं, फोटोसिंथेट्स जो आ रहे हैं, वो आपकी पूरी लीफ तक क्या हो जाएंगे, पहुंच जाएंगे। तो ये आपका चीजों के ट्रांसपोर्ट में भी क्या करती है, हेल्प करती है। अब ये जो पत्ती है इसके अलग अलग क्या है आपके पार्ट्स है, जैसे लमाइना है या लीफ ब्लेड है ये हम बना चुके हैं, पेटियोल है ये हम बना चुके हैं, लीफ बेस है ये हम बना चुके हैं। अब यहां पर कुछ स्पेशल पार्ट्स आते हैं, ठीक है। यहां पर अगर आप देखेंगे तो एक पत्ती जैसा स्ट्रक्चर लगा रहेगा, स्टिप्यूल। ये जरूरी नहीं है हर लीफ के बेस के साथ प्रेजेंट हो। अगर स्टिप्यूल प्रेजेंट है then the leaf is called as stipulate, अगर स्टिप्यूल नहीं प्रेजेंट है then it is called as ex stipulate, ठीक है। तो काफी जगह पर स्टिप्यूल्स देखने को मिलते हैं जो कि मॉडिफाई होकर अगेन थोड़े बहुत फोटोसिंथेसिस का काम या फिर आगे चल के कोई पॉइंटेड स्ट्रक्चर बना सकते हैं फॉर प्रोटेक्शन, या अपना अलग-अलग काम कर सकते हैं। जो एक्सिल है, जहां से लीफ उगी है, है ना, ये जो एक्सिल है इस पर जो बड पाया जाएगा इसे क्या बोला जाता है, एक्सिलरी बड बोला जाता है। तो एक्सिलरी बड भी आपको देखने को मिलता है यहां पर, एक्सिलरी बड भी देखने को मिलता है जो आपका ब्रांच या फ्लावर में कन्वर्ट हो सकता है, ठीक है।
और ये आपका मिडरिब है, यानी सेंट्रल जो वेन है, और यहां से आपकी वेनलेट्स निकल रहे हैं जो कि क्या बनाएंगे, एक ओवरऑल नेटवर्क तैयार करेंगे। और वेन्स और वेनलेट्स की इसी अरेंजमेंट को हम लोग किस टॉपिक के अंदर पढ़ते हैं, विनेशन के अंदर। विनेशन मतलब वेन्स और वेनलेट्स कैसे अटैच्ड है। अब ये जो है यहां पर आपकी वेन्स और वेनलेट्स साथ में क्या कर रही हैं, आपकी इंटरसेक्ट कर रही हैं, काट सकती हैं एक दूसरे को। देखो यहां नेटवर्क बन रहा है, यहां नेटवर्क बन रहा है, यहां नेटवर्क बन रहा है। तो ये क्या है मेरे दोस्त, आपकी रेटिकुलेट वेनेशन शो करते हैं, है ना। डाइकॉट के अंदर ये पाया जाता है रेटिकुलेट वेनेशन। पत्ता देखकर ही आप बता सकते हो कि कोई चीज मोनोकॉट है या डाइकॉट। और अगर पैरेलल वेनेशन है, जैसे केले का एक पत्ता देख लिया है, किसी और प्लांट का देख लिया, जहां पर इस प्रकार की आपको वेन्स और वेनलेट पाई जा रही हैं जो एक दूसरे को काट नहीं रही, तो मोनोकॉट के अंदर ये पाई जाएंगी, इसे पैरेलल वेनेशन कहा जा सकता है। ठीक है, now it's time for characterising the type of leaves. Leaf कितने टाइप की रहती है? लीफ आपकी सिंपल भी हो सकती है। सिंपल लीफ मतलब एक लीफ है जो कि आपकी ऐसी प्रेजेंट है, या एक लीफ है जो अगर थोड़ी बहुत मॉडिफाइड भी है तो वो लीफलेट में कन्वर्ट नहीं हो रही है, एक सिंगल लीफ ही गिनी जाएगी, then it is called as simple leaf. Compound leaf में क्या होता है, कंपाउंड लीफ में एक लीफ के मल्टीपल टुकड़े हो जाते हैं एंड हर टुकड़े को हम लोग लीफलेट बोलते हैं। अब डिपेंड करता है वो लीफलेट्स आपके कैसे हैं, क्या ये पिनेटली कंपाउंड लीफ बनाएंगे या पामेटली कंपाउंड लीफ बनाएंगे। मैं आपको बनाकर दिखा देता हूं दोनों की दोनों। जैसे सिंपल लीफ अगर हमने बनाई तो सिंपल लीफ क्या है, सिंपल लीफ है ये, सिंपल लीफ है आपकी ये, मतलब अगर इसमें इंसीजन्स भी हैं, अगर थोड़ी डिप्रेशन भी आ रही है इस लीफ के अंदर, तो वो इसे लीफलेट में नहीं काट रही। बट समझ लो अब जो ये एक लीफ है, ये इसकी डिप्रेशन बहुत ज्यादा हो गई, इस मिडरिब को इसने टच कर दिया, तो यहां पर क्या हुई, लीफलेट बन गई, है ना, लीफलेट बन गई। ये जो आपकी सेंट्रल वेन है, अब इसको आप क्या बोलेंगे, रैचिस बोलेंगे। मेन मिडरिब को आप रैचिस बोलेंगे। एंड ये क्या है आपकी मिडरिब है, मिडरिब है, ठीक है। एंड यहां पर इसे क्या बोलेंगे आप, एक पिन लाइक स्ट्रक्चर के ऊपर, एक सिंगल वेन लाइक स्ट्रक्चर के ऊपर सारी की सारी लीव्स आपकी अटैच है, लीफलेट आपकी अटैच है, that is called as pinnately compound leaf. Pin like structure पे अटैच है ना, it is called as pinnately compound. लेकिन अगर समझ लो एक पर्टिकुलर ये स्ट्रक्चर है, एक कॉमन पॉइंट है, इसी से सारी लीफ कट गई, तो जैसे आपका पाम होता है ना, हथेली, इसी पर आपकी पांचों उंगलियां अटैच्ड है। सिमिलरली ये पाम जैसा स्ट्रक्चर है, एक ही सिंगल पॉइंट से आपकी क्या अटैच है, सारी की सारी लीव्स अटैच है, इसे हम बोलेंगे पामेटली कंपाउंड लीफ, ठीक है, पामेटली कंपाउंड लीफ। तो यहां पर देखो मेरे भाई, आपका पिनेटली कंपाउंड लीफ हो सकती है, यानी नंबर ऑफ लीफलेट प्रेजेंट है कॉमन एक्सिस पे, जिसे हमने रैचिस बोला था। एग्जांपल नीम, नीम की पत्ती का भी देख लेना। The leaflet is attached at common point, एक ही कॉमन पॉइंट से अटैच हो रहा है, जैसे कि सिल्क कॉटन, एक ही कॉमन पॉइंट से आपके मल्टीपल लीफलेट्स अराइज हो रहे हैं।
ठीक है, ये क्या हो जाएगा आपका पाल्मेटली कंपाउंड लीफ। अब अगर आप देखें तो फाइलोटैक्सी क्या होती है? फाइलोटैक्सी मतलब arrangement of leaves on stem, यानी एक स्टेम है तो उसके ऊपर लीफ किस तरीके से अरेंज्ड है ये भी हम लोग देख लेते हैं एक बार। फाइलोटैक्सी यहां पर, फाइलोटैक्सी की अगर आप बात करें, एक बार देखते हैं यार इस चीज को ऊपर कर सकते हैं कि नहीं। अरे वाह, गॉट इट। फाइलोटैक्सी का मतलब क्या है? एक पर्टिकुलर एक्सिस है स्टेम की, यहां पर नोड है जहां से लीव्स अराइज होती है। अब समझ लो यहां से एक पत्ती निकली, यहां से एक पत्ती निकली, यहां से एक पत्ती निकली, यानी ऑल्टरनेट नोड से अगर पत्तियां निकल रही हैं, यानी एक आपका नोड से एक ही पत्ती निकल रही है, तो इसे आप बोलेंगे अल्टरनेट फाइलोटैक्सी। अब समझ लीजिए यहां पर एक स्टेम का पार्ट है, यहां पर आपके नोड बने हुए हैं और हर नोड से अपोजिट डायरेक्शन में दो लीव्स निकल रही हैं, तो ये क्या हो गई? अपोजिट फाइलोटैक्सी हो गई, अपोजिट फाइलोटैक्सी हो गई। एंड यहां पर अगर आप देखेंगे कि एक नोड है और एक नोड से दो से ज्यादा लीफ अटैच हो रही हैं, यानी लीव्स का एक होल निकल रहा है, गुच्छा निकल रहा है, तो क्या इसे होल्ड फाइलोटैक्सी बोल देंगे? बिल्कुल बोल देंगे। ऑल्टरनेट, अपोजिट, होल्ड, ये तीन प्रकार की फाइलोटैक्सी हमें देखने को मिलती हैं। तो ऑल्टरनेट फाइलोटैक्सी जो है ये आपकी कहां देखने को मिलेगी हमें? चाइना रोज, मस्टर्ड और सनफ्लावर के अंदर, यानी एमएससी के अंदर। M for mustard, S for sunflower, C for China rose. Opposite किसमें देखने को मिलेगी? अगर आप डीएनए का स्ट्रक्चर बनाएंगे तो सी और जी हमेशा अपोजिट होते हैं, यानी कैलोट्रोपिस और गवावा जो है ये अपोजिट के एग्जांपल्स होंगे। और होल्ड यानी मल्टीपल लीव्स निकल रहे हैं आपके सेम नोड से, एल्स्टोनिया इसका एग्जांपल है, और ये आपसे पूछा जाता है एग्जांपल, एल्स्टोनिया आपसे पूछा जाता है अलग से, हेडिंग देकर पूछा जाता है। तो ये चार नंबर का काम है मेरे भाई, ठीक है। चलो अब और थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं भैया मॉडिफिकेशन ऑफ लीफ के बारे में कि लीफ अब किस प्रकार से अपने आप को मॉडिफाई करके नई नई चीजें बना सकती है। मेन काम क्या है लीफ का? मेन काम लीफ का है फोटोसिंथेसिस करना, फूड तैयार करना, ऑर्गेनिक मैटर तैयार करना। बट अनयूजुअल टाइम पे ये क्या कर सकती है? लीफ जो है ये टेंड्रिल बना सकती है। अब हम लोग स्टेम टेंड्रिल पढ़ चुके हैं, एग्जाम्पल क्या था? जीजी यानी गॉड और ग्रेप वाइन के अंदर, यहां पर आपका मटर का जो टेंड्रिल है ये लीफ का टेंड्रिल है। स्पाइन यानी थॉर्न बन रहे थे, कांटे बन रहे थे, कहां पर? बीसी के अंदर यानी बोगनवेलिया सिट्रस के अंदर। यहां पर क्या है? स्पाइन बनेगा आपका with the modification of leaf cactus के अंदर। फूड स्टोरेज, आप अनियन और गार्लिक जो खाते हो भैया, प्याज लहसुन जो खाते हो, वो लीफ है एक्चुअल में, ठीक है। पेटियोल जो है ये कई बार फोटोसिंथेसिस करना स्टार्ट कर देता है अपने आप को मॉडिफाई करके। लीफ काफी सारे प्लांट्स के अंदर छोटी होती है, तो जो पेटियोल है, जो उनकी डंडी है, वो बड़ी होकर एक्सपेंड होकर लीफ बन जाती है, जैसे आपका ऑस्ट्रेलियन अकेशिया के अंदर। तो इसमें लीफ जो है ये शॉर्ट लिव्ड होती है तो झड़ जाती है, तो आपके पेटियोल को एक्सपेंड होकर लीफ बनाना पड़ता है। ये चार मार्क्स में पूछा जाता है आपका NEET के अंदर। ऑस्ट्रेलियन अकेशिया में आपका पेटियोल फोटोसिंथेसिस करता है। तो यह पूछा जाता है कि कौन सा पार्ट आपका फोटोसिंथेसिस करता है। कई बार पूछ लेते हैं कि पेटियोल किस प्लांट में फोटोसिंथेसिस करता है, एंड कई बार स्टेटमेंट के फॉर्मेट में आ जाता है कि क्यों फोटोसिंथेसिस करता है, क्योंकि लीव्स जो है वो शॉर्ट लिव्ड है, ठीक है। और आप जो देखते हो इंसेक्टिवोरस प्लांट के अंदर, यानी वीनस फ्लाई ट्रैप का जो ट्रैप है जिसमें इंसेक्ट फंसता है, और पिचर प्लांट का जो पिचर है जिसमें इंसेक्ट फंसता है, ये एक्चुअल में लीफ है जिनके अंदर इंसेक्ट्स अटक जाते हैं, मसल देता है उनको प्लांट और उनसे phosphate, nitrogen and rest of the elements निकाल लेता है। अब बात करते हैं भैया हमारे सबसे इंपॉर्टेंट प्लांट पार्ट की, जो कि रिप्रोडक्टिव ऑर्गन भी है प्लांट का, दैट इज फ्लावर। अब बात करते हैं फूल की। तो इन्फ्लोरेसेंस क्या होती है, इन्फ्लोरेसेंस क्या होती है इसके बारे में पढ़ेंगे। यानी फ्लावर जब अरेंज हो जाता है फ्लोरल एक्सिस के ऊपर, तो उस फ्लावर की अरेंजमेंट क्या है, that is called as inflorescence. लेकिन उससे पहले ये समझे कि फ्लावर क्या है। आपको मैंने बताया था अगर ये एक टिपिकल प्लांट है तो ये जो ऊपर वाला पार्ट है इसकी शूट है, ये नीचे वाला पार्ट जो है इसकी रूट है। रूट के टिप पर कुछ सेल्स हैं जिन्हें हम बोले रूट एपिकल मेरिस्टम। शूट के टिप पे कुछ सेल्स हैं जिन्हें हम बोले shoot apical meristem. Shoot apical meristem मेरे भाई क्या करते हैं, अब शूट में जितनी भी चीजें बनेंगी वो यहीं से बनेंगी, यहीं से सेल आएगा। ये काफी बार क्या कर लेते हैं, अपने आप को मॉडिफाई कर लेते हैं एंड ये क्या बना लेते हैं, फ्लोरल मेरिस्टम। फ्लोरल मेरिस्टम मतलब ऐसा मेरिस्टम जो फ्लावर को गिव राइज कर सकता है एंड यहीं से क्या निकलता है, आपका फ्लावर निकलता है। तो क्या होगा, फ्लावर क्या है, एक मॉडिफाइड शूट है। शूट एपिकल मेरिस्टम जो है फ्लोरल मेरिस्टम में कन्वर्ट हुए और फ्लावर आपके पैदा हो गए एक डाली के ऊपर। अब वो फ्लावर अरेंज्ड कैसे हैं, इसकी दो अरेंजमेंट होती है, एक है आपकी रेसिमोज, एक है आपकी साइमोज। नाम से याद करना, रेसिमोज जो है इसका क्या है, नाम बड़ा है, स्पेलिंग बड़ी है ना रेसिमोज की, और साइमोज का क्या है, नाम छोटा है, साइमोज की स्पेलिंग छोटी है। तो रेसिमोज जो है इसकी डाली जो है वो कंटिन्यूअसली ग्रो करती रहेगी क्योंकि इसकी टिप पे सबसे छोटा फ्लावर है, ठीक है। इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं एक्रोपेटल सक्सेशन। इसकी टिप पर सबसे छोटा फ्लावर है, तो समझ लीजिए ये आपकी डाली है, यहां पर सबसे बड़ा फ्लावर है, ये और बड़ा होता जाएगा विद टाइम। इसके आगे अगर आप देखोगे तो थोड़े और छोटे छोटे फ्लावर हैं, सबसे छोटा फ्लावर टिप पे है। तो नीचे वाले फ्लावर जब बड़े होते जाएंगे तो एक्सिस आपकी और ग्रो करती जाएगी। लेकिन अपोजिट केस में अगर आप देखोगे साइमोज में, तो मेन एक्सिस जो है ये टर्मिनेट कर जाती है एज अ फ्लावर, यानी इसमें बेसिपेटल ऑर्डर है। यानी अगर आप देखोगे तो सबसे कोने पे सबसे बड़ा फ्लावर है और समझ लो नीचे आपका बेस है जहां से फ्लावर की डाली आपकी अराइज हो रही है, तो इसके नीचे आपका और छोटा फ्लावर होगा।
है ना, और इसके नीचे आपका और छोटा फ्लावर होगा। तो अब इसके नीचे तो और जगह है नहीं, नीचे की साइड आपके यंग फ्लावर आ रहे हैं और नीचे तो जगह है नहीं, तो यहीं तक ये ग्रो कर पाएगी, इससे ऊपर नहीं जा पाएगी। यहीं पर आपका सबसे बड़ा फ्लावर आ गया, लेकिन यहां बड़ा फ्लावर नीचे और बड़ा होता जा रहा है और ऊपर नए नए फ्लावर्स आने की प्रोपेंसिटी बढ़ती जा रही है क्योंकि एक्सिस ग्रो कर रही है विद टाइम। तो बेसिपेटल ऑर्डर है यहां पर, इसीलिए लिमिटेड आपका क्या है, ग्रोथ यहां पर देखने को मिली साइमोज इन्फ्लोरेसेंस में, जबकि रेसिमोज इन्फ्लोरेसेंस क्या करती रहती है, आपकी ग्रो करती रहती है। फ्लावर के अंदर अगर आप देखोगे तो चार पार्ट्स होते हैं। दो पार्ट्स आपके रिप्रोडक्शन में हेल्प करते हैं, जिन्हें आप कहते हैं आपके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स, रिप्रोडक्टिव होल्स या आपके एसेंशियल होल्स। इनके बिना तो काम चलेगा ही नहीं। क्या है ये? गाइनोशियम, गाइनोशियम यानी फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट और एंड्रोशियम यानी आपका मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट। और है एक्सेसरी ऑर्गन यानी आपका कोरोला जो कि पेटल बनाता है, यानी फ्लावर की कलरफुल पंखुड़ियां, एंड कैलिक्स जो कि सेपल बनाता है। जब फ्लावर आपका कली की फॉर्म में होता है ना, बड फॉर्म में, तो ऊपर आपको हरी पत्तियां दिखाई देती हैं, अंदर आपको रोज की रेड छोटी छोटी सी पेटल्स दिखाई देती है, और उसके अंदर आपका कंजर्व्ड फॉर्मेट में क्या है, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स है। तो सबसे बाहर का जो आपका पार्ट है वो क्या है, सेपल, आउटर मोस्ट, ठीक है। फिर है आपका पेटल, फिर है आपका एंड्रोशियम, फिर है आपका गाइनोशियम। और जब हम फ्लोरल फॉर्मूला लिखेंगे आज के चैप्टर में तो भी हम चीजों को इसी सीक्वेंस में लिख सकते हैं। के सी ए जी, कैलिक्स को हम रिप्रेजेंट करते हैं के से, कोरोला को सी से, एंड्रोशियम को ए से, गाइनोशियम को जी से। के सी ए जी, काली चरण आ गया, ठीक है। ये हमने ट्रिक बनाई थी क्योंकि मैं के और सी में बहुत कंफ्यूज रहता था। When I was in 11th class, मेरे को थोड़ी बहुत स्टार्टिंग में कंफ्यूजन हुई कि यार कैलिक्स का भी साउंड के से स्टार्ट हो रहा है और स्पेलिंग सी से, कोरोला का भी साउंड के से स्टार्ट हो रहा है और स्पेलिंग सी से, याद कैसे करें। तो के सी ए जी और एक बड का दिमाग में चित्र बनाया कि भाई लीफ बाहर होती है, यानी आपका सेपल बाहर होता है, यानी कैलिक्स बाहर होता है। तो कैलिक्स से स्टार्ट करेंगे, calyx, corolla, androecium, gynoecium, K C A G, this is the thing. अब फ्लावर जो है इनमें डिफरेंट टाइप की सिमेट्री हो सकती है, जैसे कि आप एनिमल किंगडम के अंदर भी पढ़ते हो, चीजें आपकी रेडियली सिमेट्रिकल हो सकती हैं, मतलब कि एक से ज्यादा एक्सिस उनको काट सकती है in two equal parts, this is called as actinomorphic symmetry. जैसे मस्टर्ड, धतूरा और चिल्ली के अंदर, मस्टर्ड, धतूरा और चिल्ली के अंदर। सिमिलरली जाइगोमॉर्फिक सिमेट्री हो सकती है, यानी बायलेटरल, यानी अगर एक पर्टिकुलर you know ऐसे ऑर्गेनिज्म है तो इसको एक ही जगह से आप दो पार्ट में काट सकते हो, इस, इस जगह से नहीं काट सकते, that is called as zygomorphic. अब यहां पर ट्रिक क्या है, पीजी कॉलेज बंद, पीजी कॉलेज बंद है, पोस्ट ग्रेजुएशन कॉलेज बंद है अभी के लिए, यानी पी गुलमोहर बीन केसिया, पी गुलमोहर बीन केसिया। एंड एसिमेट्रिक, अगर समझ लो एक आदमी है, उसकी एक ही आंख है, है ना, मजाक नहीं उड़ा रहे किसी का, लेकिन आपको याद कराने के लिए, एक ही आंख है तो क्या आप इसको सिमेट्रिकली डिवाइड कर पाओगे? नहीं, क्योंकि एक साइड आंख है, एक साइड आंख नहीं है। यानी काना जो है प्लांट, है ना, समझ लो एक प्लांट है जिसकी एक ही आंख है, जस्ट फॉर रेफरेंस, है ना, तो वो आपका एसिमेट्रिक रहेगा, इरेगुलर रहेगा, तो काना इज एन एसिमेट्रिक प्लांट। ठीक है, अब चीजों की पोजीशन के हिसाब से फ्लावर को कितने अलग-अलग टाइप में डिवाइड किया। हाइपोगाइनस, हाइपो मतलब नीचे, ठीक है, गाइनस यानी किसके नीचे, गाइनोशियम के, गाइनस यानी गाइनोशियम के नीचे, यानी सारे के सारे जो पार्ट हैं वो गाइनोशियम के नीचे हैं, गाइनोशियम सबसे ऊपर है, यानी सुपीरियर है ओवरी आपकी। ये मस्टर्ड चाइना रोज ब्रिंजल के अंदर देखने को मिलता है, ठीक है, मस्टर्ड चाइना रोज ब्रिंजल के अंदर देखने को मिलता है। एपिगाइनस, एपी मतलब ऊपर, किसके, गाइनोशियम के, सारे पार्ट्स गाइनोशियम के ऊपर हैं, यानी गाइनोशियम सबसे नीचे है, यानी इंफीरियर ओवरी रहेगी। जैसे गुआवा, कुकुम्बर और ray florets of sunflower. Sunflower में दो प्रकार के फ्लोरेट्स होते हैं, एक तो डिस्क फ्लोरेट, एक आपके रे फ्लोरेट। तो रे फ्लोरेट ऑफ सनफ्लावर जो है वो एपिगाइनस होते हैं। एंड मेन क्वेश्चन आपका एक तो रे फ्लोरेट से बनता है, एक बनता है पेरीगाइनस कंडीशन से। पेरीगाइनस, पेरी मतलब पेरीफेरी, चारों ओर, यानी सेम पोजीशन पे आपका गाइनोशियम है और उसके चारों ओर से बचे हुए पार्ट्स निकल रहे हैं, एंड्रोशियम, कैलिक्स एंड कोरोला। तो इसे हाफ इंफीरियर ओवरी कहा जाता है। प्लम पीच रोज इसके एग्जाम्पल हैं, यहां बीच में डंडा आपका लग जाता है और ये आपके सिंबल्स हैं, आपका सुपीरियर ओवरी का, आपका इंफीरियर ओवरी का and your semi inferior ovary का, राइट। मेन जो आपका आता है एग्जामिनेशन में example, that is ray floret of sunflower for the inferior ovary and plum peach rose for the perigynous condition, that is semi superior और सेमी इंफीरियर ओवरी। ठीक है भाई, चलो आगे बढ़ते हैं। अब ये जो कैलिक्स है, आपको पता है ये आउटर मोस्ट फ्लोरल होल है, इसमें किससे बनता है कैलिक्स? आपका सेपल से मिलके बनता है, हरी भरी पत्तियों से मिलकर बनता है। ठीक है, तो ये जो आउटर मोस्ट होल है, अगर ये सारी की सारी जो सेपल्स है, अगर ये यूनाइटेड है, साथ प्रेजेंट है, then the condition is called as gamosepalous.
सिपेलस मतलब सेपल, गैमो मतलब यूनाइटेड। और अगर वो फ्री है तो पॉली यानी मोर देन वन आपको दिखाई देंगी, तो पॉलीसिपेलस मतलब अगर सारी की सारी फ्री हैं तो आप इनको गिन पाओगे कि 1 2 3 4 5 आपकी फ्रीली दिखाई दे रही हैं, पॉलीसिपेलस कंडीशन आपकी हो जाएगी। सेम विद कोरोला। कोरोला किससे मिलकर बनता है? कोरोला आपका पेटल से मिलकर बनता है। तो अगर पेटल सारे के सारे फ्यूज्ड हैं तो आप बोलोगे गैमोपेटेलस, और आप अगर इनको फ्री देख रहे हो तो आप बोलोगे पॉलीपेटेलस। थर्ड जो आपका फ्लोरल होल है ये आपका एंड्रोशियम। एंड्रोशियम बनता है आपका स्टेमेंस से, राइट, यानी कि ये आपका क्या है, एंथर है, ये आपका फिलामेंट है। और समझ लो ऐसे 10 एंथर और फिलामेंट हैं आपके एक पर्टिकुलर फ्लावर के अंदर, तो सारे के सारे मिलाकर कहलाएंगे आपके एंड्रोशियम, सारे के सारे मिलाकर एंड्रोशियम कहलाएंगे दोस्त। अगर ये आपका जो स्ट्रक्चर है एंथर और फिलामेंट, इसको मिलाकर के हमने क्या बोला, स्टेमन बोला, तो 10 के 10 स्टेमन मिलकर के क्या बनाते हैं, एंड्रोशियम बनाते हैं, ठीक है। एपिपेटेलस कंडीशन क्या होती है, पेटल, पेटेलस मतलब पेटल, पेटल के साथ फ्यूज हो रहा है आपका एंड्रोशियम, तो स्टेमन जो है ये किसके साथ अटैच हो रहा है आपका पेटल के साथ, जैसे ब्रिंजल है ना, जैसे ब्रिंजल। सिमिलरली अगर आप यहां पर देखोगे एपिफाइलस कंडीशन है, एपिफाइलस को हम और प्यार से क्या बोलते हैं, एपिटेपेलस, टिपेलस, यानी यहां पर क्या पाया जाता है, टेपल पाया जाता है। टेपल क्या है, एक ऐसी कंडीशन है जिसमें आपके सेपल और पेटल इनडिस्टिंग्विशेबल होते हैं, आप फर्क नहीं कर सकते, सेपल और पेटल आपको एक जैसे दिखाई देंगे। इस कंडीशन को हम टेपल बोलते हैं या पेरियंथ बोलते हैं। और जिंदगी में कभी भी आपको एनसीईआरटी से पेरियंथ का नाम अगर दिखाई दे किसी भी क्वेश्चन के अंदर तो आंसर आपका लिली होगा, लिलिएसी फैमिली होगा, हमेशा याद रखना। उसी के अंदर आपका पेरियंथ पाया जाता है। तो एपिटेपेलस यानी पेरियंथ जो है यहां पर आपको देखने को मिलेगा, पेरियंथ के साथ आपका एंड्रोशियम फ्यूज हो रहा होगा, जैसे फ्लावर ऑफ लिली या लिलिएसी फैमिली में आपको ये देखने को मिलेगा। अब जो आपके स्टेमेन्स हैं ये अलग-अलग बंडल्स में पाए जा सकते हैं, जैसे कि लेट से एक फ्लावर है जिसमें 5 स्टेमन है और पांचों के पांचों एक ही बंडल में है, पांचों के पांचों आपके फ्यूज्ड हैं, तो उसे क्या बोलोगे आप, मोनो अडल्फस। मोनो मतलब वन, अडल्फस मतलब बंडल, एक ही बंडल में सब कुछ काम हो गया, जैसे चाइना रोज। डायडल्फस मतलब दो बंडल लगेंगे, जैसे कि अगर आप बात करो पी की, तो पी में क्या कंडीशन है भैया, पी में आपकी नाइन प्लस वन कंडीशन है, 9 जो आपके एंड्रोशियम है वो सात है, फ्यूज्ड है एक बंडल में और एक आपका अलग से निकला हुआ है, तो टोटल तो दो बंडल हो गए ना, तो डायडल्फस कंडीशन। पॉलीअडल्फस कंडीशन जहां पर मोर देन 2 बंडल्स आपको पाए जाते हैं, जैसे कि सिट्रस के अंदर, यह सवाल आपसे पूछा जाता है।
सिमिलरली अब आप देखेंगे गाइनोशियम, तो गाइनोशियम जो फेल, अ, फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है ये कार्पल्स का या पिस्टिल्स का मिलकर बना होता है। पिस्टिल्स या कार्पल्स का मिलकर बना होता है। यहां पर आपके तीन पार्ट होते हैं, ये आपका स्टिग्मा जहां पर आपका मेल गैमेटोफाइट आएगा, पॉलन ग्रेन लैंड होगा, ये आपका स्टाइल, ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है जो आपके मेल गैमेट को लेकर जाएगी ओवरी तक। यहां कुशन लाइक स्ट्रक्चर है जिसे हम क्या कहते हैं, प्लेसेंटा, इसके ऊपर आपका एग पाया जाता है। तो ये पूरा का पूरा जो स्ट्रक्चर है इसे हमने क्या बोला, पिस्टिल या कार्पल, जिसके अंदर आपके क्या है, स्टिग्मा, स्टाइल, ओवरी है। अब ये पिस्टिल या कार्पल जो है मेरे भाई, ये समझ लो एक प्लांट के अंदर एक है, दो है, तीन है, जितने भी हैं ये मिल करके इंटू एक्स जो भी इनका नंबर है ये मिलकर गाइनोशियम बनाएगा। यानी जितनी भी आपकी पिस्टिल्स हैं ये मिलकर गाइनोशियम तैयार करेंगी। ठीक है, तो स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी आपकी यहां पर पाई जाती है। अब वही ओवरी की बात, सिन कार्पस, सिन का मतलब फ्यूज्ड, तो कार्पल्स अगर बहुत सारी है और फ्यूज्ड है आपस में, जैसे मस्टर्ड और टोमेटो के अंदर, तो सिन कार्पस कंडीशन कहा गया। एपोकार्पस मतलब फ्री, जैसे कि लोटस और रोज, तो इसमें एपोकार्पस कंडीशन आपका कह दिया गया। कार्पस मतलब कार्पल की बात हो रही है। ऑलराइट, नाउ एस्टिवेशन। अगर हम बात देखें भाई, अगर हम बात देखें, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अगर हम बात देखें आपकी सेपल्स और पेटल्स की, तो सेपल और पेटल की आपस में कैसी अरेंजमेंट है, यानी एक सेपल बाकी सेपल के कंपैरिजन में कैसे अटैच है, एक पेटल बाकी पेटल के कंपैरिजन में कैसे अटैच है, that is called as aestivation. जैसे वॉल्वेट एस्टिवेशन है, वॉल्वेट एस्टिवेशन में क्या है, लेट्स से अगर एक पर्टिकुलर फ्लावर है जिसमें आपके पांच सेपल है या पांच पेटल हैं, तो पांच पेटल आपस में सिर्फ और सिर्फ एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, टच कर रहे हैं, ओवरलैप नहीं कर रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ एक दूसरे को टच कर रहे हैं। ये क्या है भैया, वॉल्वेट एस्टिवेशन। ये क्या है आपका, वॉल्वेट एस्टिवेशन, जो पाई जाती है कैलोट्रोपिस के अंदर, यानी आपके आक के अंदर, आंकड़े के अंदर। सेकंड इंपॉर्टेंट टाइप ऑफ अगर आप एस्टिवेशन देखेंगे दैट इज ट्विस्टेड। अब नाम क्या है, ट्विस्टेड, तो आप ट्विस्ट कर दो। एक जो आपका पार्ट है कैलिक्स का या कोरोला का, वो आपका डोमिनेटिंग रहेगा, एक सप्रेसिव रहेगा, यानी एक पार्ट किसी और के ऊपर रहेगा, एक पार्ट किसी और के नीचे रहेगा। अब ये पार्ट किसी और के ऊपर है तो ये पार्ट किसी और के नीचे रहेगा, ये पार्ट किसी और के ऊपर है, ये पार्ट किसी और के नीचे रहेगा। एंड आपका ये पार्ट नीचे था तो ये पार्ट ऊपर रहना चाहिए, तो इसके नीचे से कोई चीज निकलेगी। क्या एक ऑर्डर बन गया एकदम बराबर? बिल्कुल देखो, ये वाला जो है इसका एक पार्ट ऊपर है, एक पार्ट नीचे, एक पार्ट ऊपर, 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 एक पार्ट नीचे। क्या यहां पर आपका एक क्लियर कट ट्विस्ट आपको देखने को मिल रहा है? बिल्कुल देखने को मिल रहा है। क्या ऑर्डर्ड फॉर्म में है सारी चीजें? बिल्कुल ऑर्डर्ड फॉर्म में। इसे क्या बोलते हैं आप, ट्विस्टेड एस्टिवेशन, जो कि आपका किसमें देखने को मिलता है, आपका China rose, lady finger and cotton, CLC के अंदर।
राइट, सीएलसी के अंदर। अब देखो इम्ब्रिकेट, इम्ब्रिकेट मतलब उसमें भी चीजें ऐसी हैं ट्विस्टेड जैसी, लेकिन इसमें कोई ऑर्डर नहीं है। यानी समझ लो एक जो है इसके दोनों पार्ट डोमिनेटिव है, एक के दोनों पार्ट आपके रिसेसिव है, एक में एक पार्ट ऊपर एक पार्ट नीचे, एक पार्ट ऊपर एक पार्ट नीचे, एक पार्ट ऊपर एक पार्ट नीचे। तो इसमें क्या है कि एक आपको ऐसी पंखुड़ी मिली जिसके दोनों पार्ट डोमिनेटिव थे, एक ऐसी मिली जिसके दोनों पार्ट रिसेसिव थे, एक ऐसी मिली जिसका एक डोमिनेटिव एक रिसेसिव, एक डोमिनेटिव एक रिसेसिव। यानी ये ट्विस्टेड है बट कोई ऑर्डर नहीं है इनका। इट्स कॉल्ड एज इम्ब्रिकेट, जो कि है गुलमोहर केसिया में। गुलमोहर केसिया कहां पढ़े थे? पी गुलमोहर, बीन केसिया, पीजी कॉलेज कहां बंद था? जाइगोमॉर्फिक के एग्जांपल में, बायलेटरल सिमेट्री के अंदर। वही गुलमोहर केसिया यहां पर भी है, ठीक है, क्योंकि अब आप इसे दो बराबर टुकड़ों में एक ही एक्सिस पर काट पाओगे अगर आप देखोगे तो, तो उस तरीके से आप रिलेट कर सकते हो। वेक्सिलरी या पेप्लोनेशियस क्वेश्चन यहां से आता है। एक सबसे बड़ा आपको देखने को मिलेगा पेटल, जिसे हम बोलते हैं स्टैंडर्ड। देन आपके दो आपको मिलेंगे विंग्स, एंड देन नीचे आपके दो मिलेंगे जो कि फ्यूज्ड हैं, इसे हम बोलते हैं कील, जो कि आपको देखने को मिलेंगे पी और बीन के अंदर। यानी नाम ही है वेक्सिलरी और पेप्लियोनेशियस, तो फैमिली पेप्लियोनेसी में या फैमिली फैबेसी के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। तो यहां पर एक जो है सबसे बड़ा वाला स्टैंडर्ड ये फ्री होता है, दो जो है लेटरल ये फ्री होते हैं, दो जो सबसे नीचे वाले ये फ्यूज होते हैं आपस में, सिर्फ ये दोनों फ्यूज होते हैं। This is called as vexillary और पेप्लियोनेशियस। अब वी से वॉल्वेट भी होता है तो यहां पर पी लिख देते हैं। This is a typical condition of aestivation in different kind of flowers. ठीक है भैया, अब देखिए एक और चीज है आपकी फीमेल पार्ट के अंदर, दैट इज प्लेसेंटेशन। हमने आपको क्या बताया था कि ये जो है आपका स्टिग्मा है कार्पल के अंदर, जिसके ऊपर पॉलन आकर के लैंड करेगा। ये स्टाइल है जहां से पॉलन ट्यूब ग्रो करेगी। ये आपका ओवरी है। ओवरी में एक कुशन लाइक स्ट्रक्चर है जिसको हम लोग क्या बोले, प्लेसेंटा बोले। और उस प्लेसेंटा के ऊपर आपका क्या पाया जाता है, फीमेल गैमीट पाया जाता है, ओव्यूल पाया जाता है। ये आपका ओवरऑल जो पार्ट है ये क्या है, आपका ओवरी है, ये आपका स्टाइल है, ये आपका क्या है, स्टिग्मा है, राइट। इस पूरे को मिला करके आप क्या बोल रहे हैं, पिस्टिल बोल रहे हैं। ऑलराइट, तो यहां पर क्या कहा हमने कि एक कुशन लाइक स्ट्रक्चर है कॉल्ड प्लेसेंटा, जिसके ऊपर आपका क्या पाया जा रहा है, ओव्यूल पाया जा रहा है। और ये ओव्यूल आगे चल के क्या बनता है जीवन में, आफ्टर फर्टिलाइजेशन सीड बनता है। ओवरी आगे चल के क्या बनती है जीवन में, आगे चल के फ्रूट बनती है, फ्रूट बनती है। ठीक है, तो यहां पर अगर आप देखेंगे मेरे भाई तो ओव्यूल किस तरीके से अरेंज है प्लेसेंटा के ऊपर, इस चीज को, इस अरेंजमेंट को प्लेसेंटेशन कहते हैं। नाम में ही प्लेसेंटा है, प्लेसेंटेशन में नाम में ही प्लेसेंटा है, यानी प्लेसेंटा के ऊपर ओव्यूल्स की अरेंजमेंट, यानी आगे चल के सीड की अरेंजमेंट, क्योंकि ओव्यूल ही सीड बनेगा, इज कॉल्ड एज प्लेसेंटेशन।
is called as placentation. जैसे मार्जिनल, आप यहां पर देखोगे मटर में एक मार्जिन के ऊपर सारे के सारे मटर के दाने अटैच होते हैं, तो मार्जिनल हो गया पी के अंदर। पराइटल यानी पेरीफेरी में, मस्टर्ड और आर्जीमोन में पेराइटल नाम ही है पराइटल, पेरीफेरी में क्या होते हैं, सीड पाए जाते हैं। एक्साइल यानी एक्सिस के ऊपर आप टमाटर को और लेमन को काट के देखना, आपको ऐसे कंपार्टमेंट दिखाई देंगे और सेंटर की साइड आपके क्या रहेंगे, इस एक्सिस के ऊपर पाए जाएंगे सीड। एक्साइल क्या हो जाएगा आपका, टीएलसी। डब्ल्यू डब्ल्यू देखते थे ना बचपन में, TLC table ladder chair match होता था कि आप टेबल भी उठा सकते हो, टेबल पे भी किसी को पटक के मार सकते हो, चेयर पे भी किसी को दे के मार सकते हो, या चेयर किसी पे दे के मार सकते हो, है ना, और लैडर सीढ़ी भी ला सकते हो भाई बीच बीच में, है ना। वो मैचेस जो थे वो बहुत चलते थे, वो हम उस टाइम पे पता नहीं चैनल भी कौन सा आता था, अभी तो मेरे को याद भी नहीं है। और बहुत ज़्यादा मतलब वो मैचेस हम लोग मतलब दोस्त और साथ में बैठ के देखते थे कि शाम को भाई टीएलसी आएगा। एक तो दो मैचेस बहुत अच्छे चलते थे, एक तो टीएलसी, एक आपका विंटेज मैच चलता था, है ना, जिसमें पुरानी फाइट्स दिखाते थे, अंडरटेकर वगैरह की जो फाइट्स थी। अभी रिसेंटली भी आती है, एक पूरा इवेंट होता है डब्ल्यू डब्ल्यू ई का कॉल्ड रेसलमेनिया, है ना, हर साल में एक खतरनाक इवेंट होता है बहुत बढ़िया तरीके से। तो उन सब चीज़ों के लिए हम पहले पागल थे, अब तो नहीं है <laughs> बट पहले थे। फ्री सेंट्रल मतलब फ्रीली आपके सेंटर के ऊपर चीज़ें प्रेजेंट है, है ना। यहाँ पर फ्री नहीं है, यहाँ पर एक्सिस बनी हुई है ना, यहाँ पर देखो कोई एक्सिस नहीं है, फ्री है डायंथस और प्रिमरोज के अंदर। और आपका बेसल एकदम बेस के ऊपर आपका सनफ्लावर और मैरीगोल्ड के अंदर ये पाया जाता है। कैसे याद करें सर? पेराइटल नाम से याद करो, पेराइटल, पेरेंटल, पेरेंट की याद आ गई, माँ की याद आ गई, मस्टर्ड, आर्जीमोन। मार्जिनल में पी, ये तो देख के समझ में आ जाएगा, ठीक है। एक्साइल टमाटर और लेमन को काट के देखना, ये भी आपको समझ में आ जाएगा। फ्री सेंट्रल, फ्रीली कौन घूमता है भैया स्कूल में या सेंटर पे? डीपी सर, है ना, डायंथस और प्रिमरोज, एकदम उनकी जिंदगी अच्छी होती है। सिर्फ जब स्पोर्ट्स डे वगैरह आता है उसी टाइम पे वो थोड़े से भैया काम धंधा करते हुए दिखते हैं, बाकी वैसे भी करते हैं यार, ऐसे नहीं कोई डीपी मेरे पे केस मत कर देना sir, I respect you a lot, क्योंकि नंबर फ्री में चढ़ाते थे हमारे डीपी सर, तो बहुत बढ़िया थे, है ना। क्योंकि साल में एक ही बार ऐसा होता था कि हमारी एक इस प्रकार की काउंटर हो रही है जिस टाइम पे सर कह रहे हैं भाग के दिखाओ, और हम बहुत घटिया भागते थे। मैं तो स्पोर्ट्स में बहुत ही निहायत ही खराब था, बट फिर भी मेरे नंबर ठीक लग गए थे यार, मतलब मैंने देखा कि मेरे मार्क्स ठीक आए, ग्रेड होता था, मार्क्स तो नहीं होते थे, बट फिर भी मेरा ग्रेड ए लगा। लेकिन जिस हिसाब का मैं भागा था मुझे लगा नहीं, क्योंकि मैं हाफ गया था भाई, है ना। मतलब बचपन से ऐसे अस्थमैटिक थे, भागे वागे कभी है नहीं, खेले कूदे वैसे बहुत, बट अगर आप बोलोगे कि कंपटीशन जीतना है तो मैं नहीं जीत पाऊंगा। I am very clear in that. Sports में तो अपने बस का कुछ है नहीं, बट फिर भी मेरा रैंक सर ने अच्छा लगाया, thank you sir, thanks a lot. अगर आप ये देख रहे हैं तो, वैसे नहीं देख रहे होंगे बट स्टिल। देन भैया आता है हमारे फ्रूट।
राइपेंड ओवरी जैसा मैंने आपको बताया, आगे चल के क्या बनाएगी, फ्रूट, ओव्यूल बनाएगा आपका सीड। तो जो फ्रूट है ये कैरेक्टरिस्टिक फीचर है एंजियोस्पर्म का। क्यों? क्योंकि जिम्नोस्पर्म में आपको पता है कि नेकेड सीड है, नंगे पुंगे सीड है, उनके ऊपर फ्रूट तो है नहीं, तो फ्रूट सिर्फ और सिर्फ यहां देखने को मिलेगा। राइपेंड ओवरी से आपका क्या बनता है, फ्रूट बनता है। A fruit is formed without fertilization. अगर विदाउट फर्टिलाइजेशन कोई चीज होती है तो उसको प्यार से बुला दो भैया पार्थेनो। अगर पार्थेनो से कार्पी यानी फ्रूट बन रहा है, carp is a word associated to fruit, तो पार्थेनोकार्पिक फ्रूट। अगर पार्थेनो यानी विदाउट फर्टिलाइजेशन पूरा ऑर्गेनिज्म जनरेट हो रहा है, then it is called as genesis, it is called as parthenogenesis. अब देखो आप भैया, जो फ्रूट है ना उसके कुछ पार्ट्स होते हैं, ठीक है। What are the different parts of fruit? एक तो इसमें रहेगा भैया अंदर की साइड सीड, और सीड के ऊपर रहेगा आपका पूरा का पूरा फ्रूट वॉल, जिसे हम क्या कहते हैं, पेरिकार्प, ठीक है, पेरिकार्प। अब ये जो पेरिकार्प है ना, काफी बार बहुत मोटा होता है, ये जो पेरिकार्प है काफी बार बहुत मोटा होता है, तो इसको भी अलग-अलग पार्ट्स में हमें तोड़ना पड़ता है, इसको भी अलग-अलग पार्ट्स में तोड़ना पड़ता है। दैट इज एपिकार्प यानी बाहर का छिलका, आपका मीजोकार्प यानी मीडियन पार्ट। जरूरी नहीं कि हर फ्रूट में तीनों हो ही, इसकी कंडीशन है भाई। अगर पेरिकार्प बहुत मोटा है, फ्लैशी है, तब उसको आप अलग-अलग पार्ट में तोड़ोगे, अदरवाइज नहीं भी तोड़ोगे। देन आपका एंडोकार्प है ना, देन आपका एंडोकार्प, एपिकार्प, मेसोकार्प, एंडोकार्प। जैसे अगर आप बात करते हो आम की, जो कि फलों का राजा है, तो ये जो गुठली है ये तो सीड हो गया, और गुठली के बाहर जो भी स्ट्रक्चर है that is called as pericarp. और इसमें पेरिकार्प तीन पार्ट्स में बटा हुआ है। सबसे पहले एंडोकार्प, गुठली के जस्ट ऊपर ये जो स्टोनी लेयर होती है, जो कई बार तुम लोग आम को चूस चूस के खाने के चक्कर में बर्बाद कर देते हो, जो पीले कलर की होती है, जो सफेद करके छोड़ते हो, that is called as endocarp. Technically खाने की नहीं होती, मजा आ जाए तो खा लो भाई, है ना। तो ये आपकी कैसी रहती है, थोड़ी सी एपिकार्प आपकी थिन रहती है और चिपकी हुई रहती है किससे, आपकी सीड के साथ। मीजोकार्प जो है ये बीच का क्या है, आपका फ्लैशी एरिना है। मीजोकार्प जो है बीच का फ्लैशी पार्ट है, यानी ये जो आपको पार्ट दिखाई दे रहा है पीला पीला जो हम बना रहे हैं आपका खाने का पार्ट, ये क्या है भैया, ये आपका है मीजोकार्प, ये है आपका मीजोकार्प, ठीक है। ये खाने का है, ये एडिबल पोर्शन है। एंड इसके बाद अगर आप देखेंगे, है ना, तो एंडोकार्प जो है ये आपका स्टोनी हार्ड है, आपका, अ, सीड से चिपका हुआ। अ, मीजोकार्प जो है ये आपका फ्लैशी एंड एडिबल है, एंड आपका एपिकार्प जो है ये थिन है, ये बाहर का क्या है, छिलका है।
ये आपका बाहर का जो छिलका है ये वाला, दैट इज बेसिकली your epicarp. तो आपका मैंगो के अंदर तो तीनों देखने को मिल रहे हैं, एंडोकार्प एकदम सीड के साथ चिपका हुआ, मीजोकार्प आपका खाने पीने का मटेरियल एंड एपिकार्प आपका बाहर का छिलका, वो भी जो है आपका अटैच है यहाँ पर। कोकोनट जो है इसमें अगर आप देखोगे तो अंदर की साइड आपका सीड है एंड आपका एंडोकार्प है अंदर का पार्ट, ये खाने का खोपरा, एंड बाहर का जो आपका मीजोकार्प है ये आपका क्या है, ये फाइब्रस रीजन है, ठीक है, जो आप खा नहीं सकते। तो मीजोकार्प जो है वो फाइब्रस है एंड एंडोकार्प जो है आपका एडिबल है, खोपरा है। एपिकार्प इस पे यूजुअली नहीं पाया जाता, ठीक है। अब मैंगो और कोकोनट ही क्यों लिया एग्जांपल में, क्योंकि मैंगो और कोकोनट को हम लोग बोलते हैं ड्रूप। ये दोनों के दोनों जो है एक टाइप ऑफ फ्रूट है जिसे हम कहते हैं ड्रूप। और ड्रूप की खास बात क्या है, ये किससे बनते हैं, ड्रूप बनते हैं मोनोकार्पलरी सुपीरियर ओवरी से, यानी ओवरी सुपीरियर है और सिंगल कार्पल है, बस एक ही कार्पल है, वो भी सुपीरियर ओवरी। तो इससे आपका क्या बनेगा, वन सीडेड ये फ्रूट बनेंगे, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, ड्रूप कहते हैं। तो दोनों के दोनों जो हैं आपके मैंगो और कोकोनट ये ड्रूप में आते हैं, ठीक है। पेरिकार्प अगर मोटी होती है तो तीन पार्ट में डिवाइड हो जाती है, एपिकार्प, एंडोकार्प और मीजोकार्प, ये हमें पता है, ठीक है। अब फ्रूट के अंदर क्या पाया जाता है भैया, फ्रूट के अंदर पाया जाता है आपका सीड। तो सीड जो है इसमें क्या रहेगा, एक तो सीड कोट रहेगा आपका और अंदर की साइड एम्ब्रियो रहेगा जो कि गिव राइज करेगा पूरे के पूरे प्लांट को, है ना। तो एम्ब्रियो जो है इसमें रेडिकल है जो रूट को गिव राइज करेगा, एम्ब्रियो की एक्सिस है, कॉटिलिडन है और प्लूम्यूल है जो आपका शूट को गिव राइज करेंगे। कॉटिलिडन है जो फूड स्टोर कर रहे हैं, जो कि जब सीड जर्मिनेट करेगा तो इनिशियली तो उसको फूड चाहिए ना, जमीन में जाते ही तो फोटोसिंथेसिस स्टार्ट नहीं करेगा, पहले तो अपना घर से कुछ खाने पीने का मटेरियल लेके जाना पड़ेगा, तो कॉटिलिडन में स्टोर फूड है। एम्ब्रियोनल एक्सिस जहां रेडिकल और प्लूम्यूल अवेलेबल है। तो सीड कोट दो टाइप की है, दो लेयर की है, बाहर का लेयर टेस्टा और टेगमेन। तो सीड कोट तो दो लेयर की हो गई। अब बात करते हैं एम्ब्रियो की, ठीक है। अब बात करते हैं एम्ब्रियो की, जो कि हम बात करेंगे in the monocot and dicot seed, अच्छा खासा एग्जांपल लेके। तो यहां पर देखो आपको डाइकॉट सीड अगर दिखाए तो दो कॉटिलिडन है यहां पर। अगर आप चने का सीड देखो तो दो कॉटिलिडन है यहां पर। ये नीचे वाला पार्ट है रेडिकल है जो रूट बनाएगा नीचे की साइड, और ऊपर वाला पार्ट प्लूम्यूल है जो शूट बनाएगा। एंड दिस पर्टिकुलर एक्सिस जिसके ऊपर ये रेडिकल और प्लूम्यूल पाए जा रहे हैं, इसको हम क्या बोलेंगे, एम्ब्रियोनल एक्सिस बोलेंगे, राइट। तो दो कॉटिलिडन है, रेडिकल और प्लूम्यूल है, एम्ब्रियोनल एक्सिस है, सारे के सारे पार्ट्स हो गए। ये आपका एम्ब्रियो पार्ट है और इसके ऊपर ये जो सीड है इसका कोट है जिसमें दो लेयर्स होंगी, टेस्टा और tegmen, testa outer, tegmen inner. अब ये जो सीड है मेरे भाई, इसमें एक छोटा सा आपका स्कार होता है, एक छोटा सा आपका एरिना होता है जहां एक निशान होता है। जैसे आप मटर देखो यार, मटर का एग्जांपल सबसे बढ़िया है। आपका मटर की फली है, एक पॉड है, उस पॉड में आप देखोगे मटर जो है एक छोटे से एक्सटेंशन से जुड़ा हुआ रहता है उस पॉड के साथ। जैसे आप मटर का दाना तोड़ोगे ना, आप देखोगे जहां पर वो एक्सटेंशन अटैच थी वहां पे एक निशान बना हुआ है मटर के दाने के ऊपर, राइट। दैट निशान इज हाइलम, ठीक है। और उसके ऊपर एक छोटा सा छेद होता है मेरे भाई, इसको हम लोग क्या कहते हैं, माइक्रोपाइल कहते हैं। माइक्रो मतलब छोटा, पाइल मतलब आपका पोर लाइक स्ट्रक्चर। जब भी आप किसी सीड को जमीन में डालोगे तो उसको ऑक्सीजन भी चाहिए, आप पानी दे रहे हो सीड को डाल करके जमीन के अंदर तो उसको पानी भी चाहिए, वो सारा एब्जॉर्प्शन का जो काम है ना वो क्या करेगा, माइक्रोपाइल के थ्रू होगा, ठीक है, माइक्रोपाइल के थ्रू आपका होगा। अब कुछ सेल्स हैं जो एंडोस्पर्मिक होते हैं, नाम ही क्या है एंडोस्पर्मिक, जिसमें एंडोस्पर्म पाया जाता है, और कुछ सेल आपके नॉन एंडोस्पर्मिक होते हैं जिसमें एंडोस्पर्म नहीं पाया जाता। फर्क क्या है, समझ लो मुझे यहां से दिल्ली जाना है, अब मेरे पास है सिर्फ सौ रुपए, यानी इनिशियली मेरे पास एंडोस्पर्म था, क्योंकि एंजियोस्पर्म में जब आप देखोगे flowering plants में तो डबल फर्टिलाइजेशन होती है, जो आप आगे पढ़ोगे, तो एंडोस्पर्म बनता है which is a stored food material. अब मुझे दिल्ली जाना है, तो एक जने ने क्या किया, दो जने हैं, हम दोनों के पास सौ सौ रुपए और हमें दिल्ली जाना है। एक जना जो था वो मेट्रो पकड़ के गया, पचास रुपए में मेट्रो करी और दिल्ली पहुंच गया, पचास रुपए अभी भी उसके पास बच गए। इसका मतलब इट इज एंडोस्पर्मस। उसके पास सौ रुपए का एंडोस्पर्म था, पचास रुपए उसने खर्च किए, यानी थोड़ा सा अपने डेवलपमेंट में लगाया और पचास रुपए बचा लिए, यानी आगे हम जो खाएंगे हमें पचास रुपए मिल जाएगा उस सीड के अंदर, ठीक है। तो ये जो है फूड स्टोरिंग टिश्यू है, ठीक है, जो कि आपका पाया जा सकता है इन मोनोकॉट्स लाइक कैस्टर। अधिकतर मोनोकॉट्स में एंडोस्पर्म होता है, एक्सेप्ट अ फ्यू, जैसे ऑर्किड में नहीं होता, अधिकतर में होता है। नॉन एंडोस्पर्मस यानी मैंने क्या किया, मैंने सौ रुपए का ऑटो किया, भैया दिल्ली जाओगे, हाँ भाई दिल्ली जाएं, कितने रुपए लोगे, सौ रुपए, सौ रुपए है मेरे पास, मैंने देके आगे जाने की कोशिश करी। अब मेरा डेवलपमेंट के दौरान ही सारा का सारा एंडोस्पर्म खत्म हो गया, तो मेरे पास at the end of the day कोई एंडोस्पर्म नहीं बचा, तो I am non endospermous. यहां पर endosperm is not present at maturity. ज्यादातर डाइकॉट के अंदर ये होता है, जैसे पी और बीन के अंदर। तो अब आप बोलोगे सर हम पी और बीन खाते क्यों हैं, इनमें तो एंडोस्पर्म है नहीं। भाई एंडोस्पर्म ही तो नहीं है, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, ऑयल, फैट, अलग अलग चीजें लो भाई, राइट। मिसकंसेप्शन नहीं रखना कि एंडोस्पर्म ही सिर्फ दुनिया में खाने की चीज है, और भी चीजें हैं, ठीक है। अब सिमिलरली हम लोग मोनोकॉट का स्ट्रक्चर देखें अगर यहां पर, ठीक है, मोनोकॉट सीड जो है ये यूजुअली एंडोस्पर्मिक होते हैं, एक्सेप्शन इज ऑर्किड जो नॉन एंडोस्पर्मिक है, ये मैं बता चुका हूं आपको ऑलरेडी, है ना। सीड कोट इनका मेम्ब्रेनस होता है, मेम्ब्रेनस सीड कोट जो फ्यूज होता है with the fruit wall in some cases, जैसे मेज। भुट्टा खाया सबने?
भुट्टा जो है उसमें अगर आप देखोगे तो एक दाना अलग से निकालना, उसके ऊपर एक लेमिनेशन सी होती है, उसको आप निकाल के भी देख सकते हो। और वो जो लेमिनेशन है वो एक्चुअली उस दाने को अटैच करती है टू द भुट्टा। तो मेम्ब्रेनस सीड कोट आपको देखने को मिलता है मेज के अंदर। और ये मोनोकॉट का सीड है, मोनोकॉट के सीड में एंडोस्पर्म पाया जाता है। तो देखो इतना बड़ा जो पार्ट है, मोर देन 50% जो पार्ट है आपके सीड का, ये तो एंडोस्पर्म ही है, ठीक है। और इसके ऊपर एक प्यारी सी लेयर होती है प्रोटीन की, इसे हम क्या कहते हैं, एल्यूरॉन लेयर, जो इस एंडोस्पर्म को क्या करती है, कवर करती है। एल्यूरॉन लेयर, एल्यूरॉन का मतलब ही होता है आपका प्रोटीन, तो ये प्रोटीनेशियस लेयर है जो एंडोस्पर्म को कवर करती है। अब ये बचा हुआ जो पार्ट है ये क्या है मेरे भाई, ये जो बचा हुआ पार्ट है क्या है आपका एम्ब्रियोनल एक्सिस। एम्ब्रियोनल एक्सिस पे नीचे रेडिकल है, इसको कवर करने वाली जो लेयर है इसमें भी आर है, R for radicle, R for coleorhiza, R आ रहा है इसमें। एंड ऊपर का जो पार्ट है that is P for plumule, P for coleoptile, इसमें पी आ रहा है, तो ये शीथ जो है इसको कवर करेगी। एंड ये जो एक ही कॉटिलीडन है, शील्ड जैसा दिखाई दे रहा है, ढाल जैसा, नीचे का जो पार्ट है इसे हम कहते हैं स्क्यूटेलम। इस पे क्वेश्चन बनता है, ये एग्जामिनर का फेवरेट क्वेश्चन है। स्क्यूटेलम जो है it is a shield shape cotyledon in case of grasses, got it, in the case of grasses. अब हम क्या करेंगे भैया, अब हम फ्लोरल फॉर्मूला लिखेंगे अलग-अलग फैमिलीज का। हमारी जो फैमिलीज है सिलेबस के अंदर उसमें तीन फैमिलीज हैं। पहली जो फैमिली है दैट इज फेबेसी, ठीक है, और इन्हें सीक्वेंस में याद करना रहता है। F for Fabaceae, F for first, तो फर्स्ट ये आती है भैया, तो इसको पहले लिखेंगे। सोलेनेसी, ठीक है, बीच में आ जाएगी। And L for Liliaceae, L for क्या हो जाएगा, लास्ट, ठीक है, एल फॉर लिलिएसी। तो फेबेसी फर्स्ट पोजीशन पर क्यों लिखा, क्योंकि एफ से स्टार्ट होती है। लिलिएसी लास्ट पोजीशन पर क्यों लिखा, क्योंकि ये आपका एल से स्टार्ट होती है, ठीक है। अब इनका फ्लोरल फॉर्मूला हमें लिखना है। फ्लोरल फॉर्मूला लिखने के लिए कुछ आपके सिंबल्स हैं। तो फ्लोरल फॉर्मूला क्या है, वो सबसे छोटा तरीका है प्लांट के अधिकतर कैरेक्टर्स को लिखने का, ठीक है। जैसे यहां पर देखो, अगर आपका ब्रैक्ट प्रेजेंट है, यानी छोटा लीफ लाइक स्ट्रक्चर अगर प्रेजेंट है आपका फूल के नीचे, देन इट इज ब्रैक्टिएट। अगर नहीं है प्रेजेंट तो ईबीआर लिख दो, ई ब्रैक्टिएट, अगर एब्सेंट है तो। K for calyx, C for corolla, A for androecium, G for gynoecium, ये हम पहले ही कर चुके थे। अब जी के ऊपर डंडा है, यानी जी के ऊपर सारे पार्ट हैं, तो ओवरी इंफीरियर है, ओवरी सबसे नीचे है। जी के नीचे डंडा है, यानी बाकी सारे पार्ट जी के नीचे हैं, तो सुपीरियर ओवरी है। और जी के बीच में डंडा है तो हमें पता है पेरीगाइनस कंडीशन है, ठीक है। ये आपका क्या है, आपका सेमी इंफीरियर ओवरी है। फीमेल जो है इसका सिंबल ये होता है, मेल का सिंबल ये होता है। हमें पता है अगर बाइसेक्सुअल है कोई पर्टिकुलर फ्लावर तो उसका आपका सिंबल ये होता है। और भगवान की दया से आपके सारे के सारे जो फैमिलीज आपके सिलेबस के अंदर है सारी बाइसेक्सुअल हैं, तो याद करने की जरूरत भी नहीं है, ठीक है। बाइसेक्सुअल का सिंबल देखो ये रहा।
एक्टिनोमॉर्फिक मतलब मोर देन वन एक्सिस पे अगर आप चीजों को काट सकते हो तो दो एक्सिस बना दो। जाइगोमॉर्फिक मतलब सिर्फ एक ही एक्सिस से आप चीजों को काट सकते हो तो सिर्फ एक एक्सिस बना दो, परसेंटेज का साइन आ जाता है। और एसिमेट्रिक है तो कोई बात नहीं, उसको डायरेक्टली एसिमेट्रिक लिख सकते हैं। अगर आपकी चीजें फ्यूज हो रखी हैं, जैसे हमने बताया था कि आपका पॉलीपेटेलस कंडीशन है, पेटल आपके you know सारे फ्री हैं, लेकिन आपका अगर गैमोपेटेलस कंडीशन है तो पेटल आपके सारे फ्यूज्ड हैं, तो उनके अगर अगल बगल ब्रैकेट लगाओ, ये बताने के लिए कि भाई सारी की सारी चीजें फ्यूज्ड हैं। और एडेशन मतलब कि अगर सेम होल के पार्ट्स अगर अटैच हैं एक दूसरे के साथ, जैसे पांचों पेटल साथ में पाए जा रहे हैं तो ब्रैकेट लगा दो, पांचों सेपल साथ में पाए जा रहे हैं तो ब्रैकेट लगा दो। लेकिन अगर सेपल और पेटल आपस में फ्यूज्ड है जस्ट फॉर रेफरेंस, तो उनके ऊपर एक ब्रिज लगेगी, उनके ऊपर एक ब्रिज लगेगी, ऐसी ऐसा सिंबल लगेगा। जैसे आपने देखा था कि आपका पेटल फ्यूज था एंड्रोशियम के साथ, एपीपेटेलस कंडीशन, तो पेटल और उसके बीच में एंड्रोशियम के बीच में ब्रिज लगा दो। आपका पेरियंथ और एंड्रोशियम के बीच में ब्रिज लगा दो अगर एपीफाइलस या एपिटेपेलस कंडीशन है तो, ठीक है। पोजीशन ऑफ मदर एक्सिस आपको डॉट से दिखाई जाती है, यानी ये समझ लीजिए एक डाली है और यहां पर आपका फूल उग रहा है, तो ये मदर एक्सिस की पोजीशन है, इसको आप डॉट बनाओगे, यहां पर फ्लावर के सारे पार्ट्स लिखोगे, ठीक है, ये आपको देखना होता है। अब देर आर सम ट्रिक्स जिनको हम लोग इस्तेमाल करेंगे फ्लोरल फॉर्मूला याद करने के लिए। फ्लोरल फॉर्मूला याद हो गया तो फ्लोरल डायग्राम खुद याद हो जाएगा। अब फेबेसी क्लास में फर्स्ट आया है, लिलिएसी लास्ट आया है, सोलेनेसी क्या आया है आपका बीच में आया है, यानी पढ़ाई में मीडियम है, ठीक है। अगर फेबेसी आपका क्लास में फर्स्ट आया है तो बाय डिफॉल्ट इसकी परसेंटेज सबसे ज्यादा होगी, परसेंटेज का साइन बना देते हैं हम लोग, परसेंटेज सबसे ज्यादा होगी, बिल्कुल होगी, परसेंटेज सबसे ज्यादा होगी। सोलेनेसी जो है मीडियम आया है, यानी इसको थोड़ी सी बढ़ोतरी की जरूरत है, तो इस पे प्लस लगा देंगे, प्लस मतलब थोड़ा और प्लस करो यार, थोड़ा और मेहनत करो। और लिलिएसी जो है लास्ट आया है, यानी ये पढ़ाई में थोड़ा ज्यादा ही बुरा है, तो इसको तो मेहनत की जरूरत है, लेकिन इसके बगल में बुरा भी लिख दिया है हमने, जिससे कि पता लग जाए कि हाँ ये थोड़ा लास्ट आया है, इसको ज्यादा अटेंशन की जरूरत है। तो परसेंटेज लगा, प्लस लगा, ब्रैक्टिएट कंडीशन और प्लस लगा, मतलब actinomorphic, actinomorphic, zygomorphic, bracteate, E bracteate, E bracteate, ठीक है। तो सिमेट्री क्लियर हो गई, ब्रैक्टिएट, ई ब्रैक्टिएट क्लियर हो गया। अब आपको एक पर्टिकुलर फ्लावर में क्या लिखना होता है, अगर आप फेबेसी है तो इसमें क्या लिखोगे, इसका नेचर लिखोगे, बाइसेक्सुअल है कि नहीं। तो जैसा मैंने आपको बताया बाय डिफॉल्ट सारे के सारे बाइसेक्सुअल है, तो आप क्या करो, प्यार से बाइसेक्सुअल का सिंबल बना दो सबके अंदर, कोई भी दिक्कत इसमें नहीं है, ठीक है। अब जो फेबेसी है इसमें आप क्या लिखोगे, कैलिक्स कैसे हैं, कोरोला कैसे हैं, एंड्रोशियम कैसे हैं, गाइनोशियम कैसे हैं, केसीएजी लिखोगे। सिमिलरली यहां पर क्या लिखोगे, कैलिक्स कैसे हैं, कोरोला कैसे हैं, एंड्रोशियम कैसे हैं, गाइनोशियम कैसे हैं। क्या सेम चीज यहां लिख पाओगे? नहीं। लिलिएसी में मैंने आपको क्या बताया था, पेरियंथ होगा भैया, तो कैलिक्स कोरोला आपके अलग अलग नहीं है, पेरियंथ हो गए हैं, तो पीएजी लिखोगे। अब इनका नंबर क्या होगा, उसकी एक सिंपल सी ट्रिक है दोस्त, एक सिंपल सी ट्रिक है। यहां पर फेबेसी के अंदर ट्रिक क्या है, five plus five is equal to ten.
Five plus five is equal to ten. Solanaceae के अंदर क्या है, मुगली गुट्टी 555, क्योंकि एस दिखता है 5 जैसा, तो मुगली गुट्टी 555 याद आ जानी चाहिए। और लिलिएसी की ट्रिक है थ्री इडियट्स। इडियट्स को हिंदी में क्या कहते हैं, इडियट्स को हिंदी में कहते हैं पागल, तो तीन पागल, यानी इसमें पीएजी जो है इसमें तीन तीन नंबर लगेंगे, तीन पागल हो गए, ठीक है। अब देखो भैया ट्रिक से भर देते हैं इस चीज को। सबसे पहले बात करते हैं five plus five is equal to ten. Calyx जो है बाहर ये आपके पांच है, कोरोला जो है यानी पेटल जो है, ये आपने क्या देखा था फैमिली पेपिलियोनेसी में क्या था आपका, एक स्टैंडर्ड, दो आपके लेटरल और दो आपके कील, जो कि क्या थे, फ्यूज थे, तो one plus two plus two और फाइव प्लस फाइव क्या हो गए, टेन। अब आपने फैबेसी में देखा क्या एग्जांपल है, पी, पी में क्या थी, डायडेल्फस कंडीशन, नौ आपके एंड्रोशियम साथ साथ थे और एक आपका अलग था, तो nine plus one is equal to ten, five plus five plus is equal to ten, तो ये तो नॉर्मल पांच लिख दिया, ये one plus two plus two लिख दिया, और ये आपका क्या लिख दिया, नाइन प्लस वन लिख दिया। गाइनोशियम अभी के लिए छोड़ दो, ठीक है, या लिखना चाहो तो लिख लो यार। गाइनोशियम जो है सबके अंदर सुपीरियर है, नीचे डंडा लगा दो, नीचे डंडा लगा दो, नीचे डंडा लगा दो, ठीक है। यहां पर लिख दो पहला जो आया फर्स्ट, दूसरा जो आया सेकंड, तीसरा जो आया थर्ड, और सबके सबके अंदर क्या हो जाएगा आपका, इस प्रकार से फ्यूजन हो जाएगा, साथ साथ पाई जाती है, ठीक है। ऑलराइट, अब देखो five plus five is equal to ten, ये हो गया। यहां पर क्या है आपका मुगली गुट्टी 555, यहां पर लिख दो 555। जी है टू आपका सुपीरियर ओवरी है और दोनों के दोनों फ्यूज्ड है। अब यहां पर थ्री इडियट है, तीन पागल है, तीन पागल है, तो लिख दो थ्री प्लस थ्री, यहां पर लिख दो आपका थ्री प्लस थ्री, ठीक है। यहां पे लिख दो आपका फ्यूज नहीं होंगे, तो यहां पर ब्रैकेट लगाने की गलती नहीं कर सकते दोस्त, है ना। यहां पर ऐसा नहीं है, यहां पर पिताजी का राज नहीं है कि कुछ भी लिख दिया, यहां पर अच्छे से लिखना पड़ता है, ठीक है। ये आपके फ्लोरल फॉर्मूलाज हो गए। याद कैसे करें सर कि ब्रैकेट कहां लगेगा, उसके लिए भी एक सिंपल ट्रिक है। ये तो ट्रिक हो गई, कच्चा करेले का ग्लास इन पीजी। भाई हम पीजी गए थे एक दोस्त से मिलने, तो सुबह सुबह नाश्ते में क्या बना हुआ था, कच्चे करेले के जूस का ग्लास। कच्चा that is K C and A, K C and A, तीनों पे ब्रैकेट लगा। जिम्नोस ये तो आपका एक ही है गाइनोशियम, तो, तो इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, एक है तो फ्री होगा बाय डिफॉल्ट, ठीक है। अब ये जो है सेकंड फैमिली का है, करेले का glass that is K C and G, K जो है सी एंड जी, इसमें ब्रैकेट लगा, ठीक है। करेले का glass in PG, perianth and gynoecium, perianth पे ब्रैकेट, गाइनोशियम पे ब्रैकेट, कच्चे करेले का ग्लास इन पीजी, एक लाइन याद हो गई। और यहाँ पे आपका सिर्फ फाइव प्लस फाइव टेन, पांच सौ पचपन और थ्री इडियट्स, सारी की सारी चीजें याद हो गई। अब इस बेसिस पे फ्लोरल डायग्राम बना के देखो।
इस बेसिस पर फ्लोरल डायग्राम बना के देखो, सारी की सारी चीजें खुद ही याद हो जाएंगी, मैं गारंटी दे रहा हूं सारी चीजें खुद याद हो जाएंगी। देखो भैया ये क्या है आपका फैबेसी का डायग्राम है। फैबेसी में सबसे पहले हमने क्या लिखा कि यहां पर क्या है, इसकी परसेंटेज सबसे ज्यादा आई, फर्स्ट आया था फैबेसी, बाइसेक्सुअल तो ये होगा ही। अब क्या है के सी ए जी, यहां पर हमने क्या लिखा था फाइव प्लस फाइव क्या one plus two plus two, two पे bracket, nine plus one nine पे ब्रैकेट एंड आपका जी वन और ये आपका सुपीरियर, ठीक है। तो K five one two three four five और सारे के सारे आपस में फ्यूज हैं, कोने के ऊपर फ्यूज है, तो क्या यहां पे ब्रैकेट लग जाएगा? बिल्कुल लग जाएगा, ठीक है। अब देखो यहां पर कोरोला, कोरोला में क्या हुआ, एक आपका स्टैंडर्ड, दो आपके लेटरल विंग्स, दो आपके कील, तो सिर्फ ये दो कील फ्यूज्ड हैं, तो सिर्फ टू के नीचे ब्रैकेट लगेगा, बिल्कुल लग जाएगा। यहां पर देखो ये नौ एंड्रोशियम साथ में है और सिर्फ एक अलग है, तो दो बंडल्स हो गए, डायडल्फस कंडीशन, नाइन एक साथ और एक एक साथ, और आपका गाइनोशियम है एक ही है यहां पर, तो जी वन आपका हो गया। क्या हमने सही फॉर्मूला लिखा था? डायग्राम से वैलिडेट हुआ? बिल्कुल हुआ। अब यहां पर देखो सिर्फ आपस में टच कर रही हैं चीजें अपने आप को, तो क्या वॉल्वेट एस्टिवेशन हो गई? बिल्कुल हो गई। क्या यहां पर आप देखोगे कि यहां पर कैसी हो गई, वैक्सिलरी एस्टिवेशन हो गई? बिल्कुल हो गई। क्या यहां पर नौ और एक दो बंडल्स के अंदर प्रेजेंट है आपके एंड्रोशियम? बिल्कुल डायडल्फस कंडीशन हो गई, बिल्कुल हो गई। तो ऑलरेडी सारे के सारे कैरेक्टर्स हमें यहीं से पता लग गए ना। देखो भाई अगर कोई बोलता है कि कुछ कैरेक्टर बताओ भाई फैबेसी के, क्यों नहीं बता पाएंगे? क्यों नहीं बता पाएंगे? देखो बाइसेक्सुअल है, बाइसेक्सुअल तो सारे ही हैं, ठीक है। इसकी परसेंटेज सबसे ज्यादा आई थी, परसेंटेज का साइन था जाइगोमॉर्फिक, इसको पढ़ाई की जरूरत थी, प्लस का साइन था एक्टिनोमॉर्फिक, इसको आपका प्लस का साइन था, ये पढ़ाई में काफी बुरा था तो एक्टिनोमॉर्फिक। क्या फ्लोरल फॉर्मूला से सिर्फ ये तीन पॉइंट याद नहीं हो गए? बिल्कुल हो गए। और देखो कैलिक्स जो है यहां पर पांच है, five plus five is equal to ten लिखा था, यहां पर भी पांच है क्योंकि हमने मुगली घुट्टी पांच सौ पचपन पिलाई थी इसे। यहां पर पेरियंथ है तो टेपल सिक्स थे, three plus three, three idiots लिखा था, राइट। सारी चीजें याद हो गई। गैमोसिपेलस यानी यहां पर ब्रैकेट लगा था, ब्रैकेट देख लो लगा था कि नहीं, झूठ थोड़ी बोल रहे हैं, ब्रैकेट लगा था तो सारे के सारे फ्यूज है, गैमोसिपेलस है। आपकी इम्ब्रिकेट एस्टिवेशन है, वॉल्वेट भी हो सकती है, वॉल्वेट तो हमने अपने हाथों से बनाकर देखी है। ये देखो आपका डायग्राम, क्या हमने वॉल्वेट नहीं बनाकर देखी? बिल्कुल बनाकर देखी है बाहर वाले रीजन में। कोरोला देखो, पेटल आपके पांच है, है ना, वन प्लस टू की, वन प्लस टू प्लस टू के उसमें अरेंजमेंट में, वन प्लस टू प्लस टू के अरेंजमेंट में, बिल्कुल। और देखो यहां पर आपका कील है, आपका स्टैंडर्ड है और आपका क्या है, विंग्स है, जिसे वैक्सिलरी एस्टिवेशन बोलते हैं। ये भी हमारा पॉइंट क्लियर है पहले से, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। यहां पर अगर आप देखोगे पेटल्स पांच है और वॉल्वेट एस्टिवेशन है।
ठीक है, यहां भी मुगली गुट्टी 555 पिलाई थी, तो यहां भी क्या थी आपकी पेटल्स 5 थी। और यहां पर अगर आप देखोगे तो पेटल्स आपकी कैसी थी, 3 थी, that look alike and often called as tepals. तो यहां भी 3 प्लस 3 आपकी कंडीशन थी जो कि हमें देखने को मिली थी। ये भी हमें सीधा सीधा याद हो गया फ्रॉम द फ्लोरल फॉर्मूला। अब देखो एंड्रोशियम 10 है लेकिन 2 बंडल्स के अंदर है, यानी 9 है प्लस 1 है, ये भी हमें पता है। एंथर आपका डायथिकस ही होता है in most of the cases. अब यहां पे मुगली गुट्टी 555 थी तो यहां पर 5 था। एपिपेटालस कंडीशन है, यानी आप अगर देखोगे यहां पर, आप अगर देखोगे यहां पर तो एपिपेटालस कंडीशन आपको देखने को मिलेगी, यानी एंड्रोशियम जो है पेटल के साथ फ्यूज्ड है एंड यहां पे एंड्रोशियम आपका टेपल के साथ फ्यूज्ड है, तो एपिफाइलस कंडीशन यहां पर देखने को मिलेगी। ठीक है, तो यहां पर क्या मिला आपको, एपिटेपेलस या एपिफाइलस कंडीशन देखने को मिली। स्टेमन आपके क्या है, 6 है। Got it. ओवरी देखो आपका 1 2 3 नंबर बताया था मैंने, तो यूनिलॉक्यूलर, बायलॉक्यूलर, ट्राइलॉक्यूलर, तीनों के अंदर सुपीरियर ओवरी है, तो तीनों के अंदर ओवरी क्या थी, नीचे डंडा लगा हुआ था, सुपीरियर है आपकी ओवरी, सुपीरियर है आपकी ओवरी, सुपीरियर है। नंबर 1 2 3 है तो यूनिलॉक्यूलर, बायलॉक्यूलर, ट्राइलॉक्यूलर। ये फ्लोरल फॉर्मूला जो है हम तीनों का देख ही चुके हैं। फ्रूट जो है यहां पर लेग्यूमिनस प्लांट होते हैं तो लेग्यूम होता है। फ्रूट जो है आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां पर लेग्यूम है, यहां पर बेरी और कैप्सूल दोनों हो सकते हैं। यहां पर कैप्सूल होता है मेनली, बेरी भी हो सकती है लेकिन बहुत कम के अंदर, तो मेनली कैप्सूल। ठीक है, दीज आर सम कैरेक्टर्स जो कि हम डायरेक्टली फ्लोरल डायग्राम से ही निकाल सकते हैं। अब देखो दूसरे का फ्लोरल डायग्राम देखो और अच्छे से समझ में आएगा। यहां पर यह है आपका एक कैलिक्स, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा। क्या एक दूसरे को ओवरलैप कर रहे हैं? नहीं, सिर्फ यहां पर कनेक्ट कर रहे हैं, सिर्फ एक दूसरे को टच कर रहे हैं। यानी क्या वॉल्वेट एस्टिवेशन आई, नंबर क्या है 5, एस्टिवेशन क्या है वॉल्वेट आई, बिल्कुल आई। दूसरा देखो अंदर की साइड क्या है आपका पेटल है, ठीक है, पेटल 5 है, क्या एक दूसरे को ओवरलैप कर रहे हैं? नहीं। तो यहां पर कैसी आई आपकी वॉल्वेट आई, बिल्कुल आई। क्या 5 आए? बिल्कुल आए। एक दूसरे के साथ फ्यूज्ड है, बिल्कुल फ्यूज्ड है, देखो ना एक दूसरे को टच कर रहे हैं। यहां पर अगर आप देखेंगे तो ये जो आपका पेटल है इसके साथ आपका एंड्रोशियम अटैच है एक डंडे के सहारे, तो एंड्रोशियम जो है और पेटल जो है ये साथ में अटैच है, तो इसलिए एपिपेटलस कंडीशन होगी, बिल्कुल होगी। ये 5 एंड्रोशियम है और सारे फ्री प्रेजेंट है, एक दूसरे से फ्यूज नहीं है। ठीक है, तो क्या ये कंडीशन है एपिपेटलस? बिल्कुल पता लग रहा है यहीं से। और ये जो है आपका गाइनोशियम, इस पे ऑब्लिक सेप्टा है, टेढ़ा सेप्टा प्रेजेंट है, जो कि इसे दो पार्ट में डिवाइड कर रहा है, क्योंकि ये सेकंड आया था तो इसमें सिंगल आपका लोक्यूल है, इसमें दो लोक्यूल आपके पाए जा रहे हैं, और यहां आप देखोगे 3 लोक्यूल आपके पाए जाएंगे। ठीक है, अब यहां पर देखो भाई, यह है आपका लिलिएसी। लिलिएसी में देखो आपका टेपल कितने हैं, 1 2 3, 3 तो ये बड़े, ठीक है, और एक दो तीन, तीन ये छोटे, लेकिन एक दूसरे से फ्यूज्ड है सारे के सारे, एक दूसरे से आकर अटैच हो रहे हैं, फ्यूज्ड है सारे के सारे, है ना। तो आपने क्या लिखा कि तीन आपके बड़े बड़े टेपल हैं, तीन छोटे छोटे और आपस में फ्यूज्ड है, ठीक है। तो वाल्वेट एस्टिवेशन इनके अंदर होगी, जस्ट एक दूसरे को छू रहे हैं। एंड्रोशियम अगर आप देखो तो एंड्रोशियम जो है मेरे भाई, यहां पर तीन बड़े डंडे वाले एंड्रोशियम है, ये वाला, ये वाला और ये वाला, तीन बड़े डंडे वाले एंड्रोशियम है, और तीन छोटे डंडे वाले एंड्रोशियम है, ये वाला, ये वाला और ये वाला, तीन बड़े डंडे तीन छोटे डंडे। तो यहां पर आप देखेंगे तीन प्लस तीन है आपके एंड्रोशियम और फ्री है, एक दूसरे के साथ फ्यूज नहीं है। एंड गाइनोशियम जो है ये भी आपकी तीन है, फ्यूज्ड है, है ना, और आपका गाइनोशियम जो है वो कैसी है, सुपीरियर है, सुपीरियर ओवरी प्रेजेंट थी सबके सबके अंदर। तो ultimately what would be the case, ये आपका केस हो जाएगा। तो पेरियंथ आपका ऐसा, एंड्रोशियम आपका ऐसा, गाइनोशियम आपका ऐसा, फ्लोरल फॉर्मूला आपका जस्टिफाई हो गया, ठीक है। और आपके डंडे से अटैच है आपका पेरियंथ और एंड्रोशियम, तो इनके बीच में क्या रहेगा, एक आपका ब्रिज भी रहेगा, यानी एपीफाइलस कंडीशन आपकी दिखाई दे रही है आपको साफ साफ समक्ष साक्षात। अब देखो इनके वेजिटेटिव कैरेक्टर्स क्या होते हैं, यानी अब ये जो फ्लावर्स हमने देखे इनके बारे में कुछ वेजिटेटिव कैरेक्टर्स भी जान लेते हैं। तो फेबेसी जो है इसको पहले फैमिली पेप्लियोनेडी या पेप्लियोनेसी कहा जाता था, इसीलिए इसकी जो एस्टिवेशन है उसे पेप्लियोनेशियस कहा जाता है या वेक्सिलरी कहा जाता है। वन प्लस टू प्लस टू की जो अरेंजमेंट थी। सोलेनेसी में पोटैटो फैमिली आती है, खाने पीने की चीजें आती हैं, टमाटर, बैंगन, मकई, पोटैटो, है ना, और इसको लिलियसी को लिली फैमिली कहा जाता है। आपके तीनों ही लगभग दुनिया में अलग अलग जगह पर पाई जाती है, ऑल ओवर द वर्ल्ड पाई जाती हैं। आपका पोटैटो फैमिली भी ट्रॉपिक, सब ट्रॉपिक और टेम्परेट जोन में पाया जाता है। वर्ल्ड वाइड तीनों देखने को मिलती हैं। मोटा मोटा इससे क्वेश्चन नहीं बनता। वेजिटेटिव कैरेक्टर अगर आप देखोगे तो यहां पर रूट जो है वो रूट नोड्यूल के साथ पाई जाती है, क्योंकि ये रूट लेग्यूम प्लांट की है। तो लेग्यूमिनस प्लांट की रूट के साथ नोड्यूल फॉर्मेशन करता है राइजोबियम नाम का बैक्टीरिया, जो साइंटिफिकली आपका नाइट्रोजन फिक्सेशन में हेल्प करता है। तो ये बात हमें और भी कई चैप्टर्स में देखने को मिलेगी, माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर में भी देखने को मिलेगी, आपका मिनरल न्यूट्रिशन में भी देखने को मिलेगी। तो ये बात हमें यहां पर थोड़ी सी क्लियर हो गई। इरेक्ट और क्लाइंबर हो सकते हैं। क्लाइंबर क्यों हो सकते हैं? क्योंकि इसका एग्जांपल है मटर। मटर जो है आपका लीफ टेंड्रिल कैरी करता है, तो क्लाइंबर हो सकते हैं। स्टेम यहां पर हर्बेशियस हो सकती है, आलू वाले जो प्लांट है छोटे छोटे रहते हैं हर्बेशियस, रेयरली ऐसा होगा कि उनमें कभी वुड पाई जाएगी, है ना। जो लिलियसी है ये पेरिनियल हर्ब होते हैं, यानी बहुत सालों तक उगते हैं, हर साल फ्लावरिंग करते रहते हैं। बल्ब और कॉम्स, राइजोम्स वगैरह इसमें अंडरग्राउंड पाए जाते हैं for the purpose of reproduction. Leaf अगर आप देखें तो ऑल्टरनेट होते हैं, पिनेटली कंपाउंड या सिंपल हो सकते हैं। मेन चीज है पल्विनेट।
हमने कहा था कि आपका लेगुमिनस प्लांट के अंदर लीफ बेस सूज जाता है, लीफ बेस आपका मोटा हो जाता है एंड पल्विनस बना लेता है। तो पल्विनेट लीफ फैबेसी में ही तो पाई जा रही थी ना लेगुमिनस प्लांट में, यहां पाई जाएगी। एंड स्टिप्यूलेट, यहां पे छोटे छोटे लीफ लाइक स्ट्रक्चर स्टिप्यूल भी पाए जाएंगे। रेटिकुलेट वेनेशन क्योंकि एक डाइकॉट है, यहां पर भी रेटिकुलेट वेनेशन क्योंकि एक डाइकॉट है, लिलिएसी एक मोनोकॉट है तो इसमें पैरेलल वेनेशन पाई जाएगी, ये आपका क्योंकि मोनोकॉट है। बाकी दोनों के अंदर स्टिप्यूल नहीं पाया जाएगा, सिर्फ आपका फैबेसी के अंदर पाया जाता है, बाकी दोनों के अंदर स्टिप्यूल नहीं पाया जाएगा। ठीक है, इनफ्लोरेसेंस देखोगे रेसिमोज होगी, यानी अनलिमिटेड ग्रोथ आपकी हो सकती है। बाकी दोनों के अंदर क्या होगी आपकी साइमोज होगी, बाकी दोनों के अंदर क्या होगी आपकी साइमोज होगी। ये चीजें पढ़ते पढ़ते आ जाती हैं, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। Once you will understand the diagrams quite well, floral formula quite well, बाकी सारी चीजें आपको पढ़ते पढ़ते याद हो जाएंगी, जस्ट लाइक दीज एग्जाम्पल्स। ठीक है, इसके लिए मैंने एक ट्रिक भी बना रखी है, वो ट्रिक जो है वो आपको काफी हेल्प करेगी, लेकिन let's understand them conceptually. Trick जो है मैं अलग से यूट्यूब के ऊपर अपलोड कर दूंगा अगर आप बोलेंगे तो। सबसे पहले यहां पर अगर आप देखेंगे तो पी और बीन की फैमिली है तो दालें तो आएंगी ही, चने की दाल है, अरहर की दाल है, मूंग की दाल है, सोयाबीन की दाल है। इन दालों से तेल भी बन सकता है, जैसे सोयाबीन का आपका ग्राउंडनट का यानी मूंगफली का तेल। डाई जो है इंडिगोफेरा, जो कि आपकी ब्लूइश कलर की होती है, ये डाई यहां से मिलती है। फाइबर्स मिलते हैं जैसे सन हेम्प, जिसे क्रोटोलेरिया बोला जाता है। फॉडर यानी गाय भैंसों के खाने का मटेरियल जैसे सेस्बेनिया एंड ट्राइफोलियम। ऑर्नामेंटल यानी प्यारे प्यारे प्लांट जो खूबसूरती के लिए उगाए जाते हैं जैसे ल्यूपिन और स्वीट पी। मेडिसिन जैसे मुलेठी जो कि आपका खांसी से इजाद दिलाने के लिए आपको मदद करती है। फूड जो है मेरे दोस्त ये मिलता है आपको आलू की फैमिली में, नाम ही आलू है जो कि सबसे ज्यादा खाते हो कॉमनली, तो आलू टमाटर ब्रिंजल यहीं पे मिलेगा और आपका चिल्ली भी यहीं पर मिलेगी। मेडिसिन की अगर आप बात करो तो बेलाडोना और अश्वगंधा आपको देखने को मिलेगा, जो अलग अलग जड़ी बूटियों में, you know जड़ी बूटियां हैं तो अलग अलग चीजों में इस्तेमाल होती हैं। फ्यूमिगेटरी यानी नशा जो है, यहां से सूखा नशा कर सकते हो दोस्त, टबैको मिलती है, है ना। ऑर्नामेंटल जो है पेट्यूनिया आपको देखने को मिलता है। लिविंग वर्ल्ड में हमने पढ़ा था पेट्यूनिया, दतूरा, सोलेनम, ये फैमिली सोलेनेसी के अंदर पाए जा रहे थे, तो पेट्यूनिया खूबसूरत है, उगाया जाता है खूबसूरती के लिए ही। ठीक है, यहां पर देखेंगे लिलिएसी, तो इसमें ट्यूलिप और ग्लोरियोसा जो है ये तो प्यार से उगाया जाता है एकदम खूबसूरत दिखने के लिए, है ना। मेडिसिन जो है इसमें आता है एलॉय, आपका एलोवेरा। वेजिटेबल जो है इसमें आता है एस्पेरेगस, है ना। एंड कॉल्चिसिन जो है कॉल्चिकम ऑटमनेल, ये एक बहुत ही ज्यादा यूज किया जाने वाला केमिकल है, इसको क्या बोला जाता है, माइटोटिक पॉइजन बोला जाता है।
माइटोटिक पॉइजन, यानी माइटोसिस को ये रोक देता है। क्यों? क्योंकि क्या करा देता है, पॉलीप्लॉइडी इंड्यूस करा देता है। आपको अगर डिप्लॉइड कोई सेल है उसको टेट्राप्लॉइड बनाना है, है ना, then you can use colchicum autumnale. थोड़ा बहुत यहां आपको दिमाग लगाना पड़ेगा दोस्त, बची हुई सारी चीजें तो कंसेप्चुअल थी, है ना। यहां भी आप बोलोगे मैं आपको ट्रिक दे दूंगा, मेरे पास बहुत अच्छी ट्रिक है, बैच पर मैंने पढ़ाई, बच्चे बहुत खुश हुए, बहुत अप्रिशिएशन मिली, जग में वाहवाही हुई। <laughs> इतनी भी नहीं हुई जितनी कह रहा हूं, तो थोड़ा यार बह जाते हैं ना थोड़ा सा वेजिटेटिव कैरेक्टर्स में। क्यों? क्योंकि बचे हुए सारे कैरेक्टर तो आप सीधा डायग्राम देख के निकाल सकते हो, इसमें तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। फ्लोरल फॉर्मूला याद करने की मैंने आपको ट्रिक दे दी, फ्लोरल फॉर्मूला याद करके हमने डायग्राम बना दिया, डायग्राम बनाने के बाद तो आपको मेजरली कैरेक्टर एस्टिवेशंस वगैरह याद हो ही जाएंगी। वेजिटेटिव कैरेक्टर जो है, फूल पत्ती कैसी है, इसके लिए आपको या तो एक एक फैमिली के एक एक मेंबर को देखना पड़ेगा, यानी आप आलू को देख सकते हो, आप पी को देख सकते हो फैबेसी के अंदर, आप ट्यूलिप को देख सकते हो, ग्लोरियोसा का देख सकते हो, तब जाके आपको थोड़ा बहुत आइडिया लग जाएगा। Got it? Thank you so much for watching this lecture up. अब हम लोग बात करेंगे एक प्लांट के अंदरूनी स्ट्रक्चर की। अंदरूनी स्ट्रक्चर के मतलब एनाटॉमी की, और एनाटॉमी के बाद हम लोग थोड़ा सा कुछ कंसेप्चुअल यूनिट्स की तरफ बढ़ेंगे, यानी हम लोग बढ़ेंगे टुवर्ड्स द प्लांट फिजियोलॉजी, जिसमें मैं आपको बहुत ही बेहतरीन टॉपिक्स पढ़ाने वाला हूं। And after that we will proceed forward towards some topics of twelfth class biology, जहां पर थोड़े से रिप्रोडक्शन के टॉपिक्स पढ़ेंगे, थोड़े से जेनेटिक्स के टॉपिक पढ़ेंगे, थोड़े से और टॉपिक्स पढ़ेंगे आपके अप्लाइड बायोलॉजी के, इकोलॉजी के, एंड देन आपकी सीरीज कंप्लीट हो जाएगी। एंड आई होप आप इससे मैक्सिमम बेनिफिट उठा रहे होंगे। सबसे पहले क्या करना है, खुद से एक चैप्टर को देखना है बहुत अच्छे तरीके से। अगर आप किसी भी टीचर की वीडियो देखते हैं वो वीडियो पूरी देखिए, वीडियो देखने के बाद एनसीईआरटी की रीडिंग लगाइए, पीवाईक्यू एनालाइज करिए और उसके बाद पहुंचिए हमारे लेक्चर्स के अंदर। बहुत ज़्यादा मज़ा आप लोगों को आ जाएगा। तो वीडियो कैसी लगी यार नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, विपू भाई OP in the comment section, और बहुत ज़्यादा अप्रिशिएशन देते हो आप लोग उस चीज़ के लिए हमेशा की तरह बहुत बड़ा थैंक यू, बहुत बड़ा शुक्रिया। और मिलूंगा आपसे अगले सेशन में जहां पर बात करेंगे एनाटॉमी ऑफ flowering plants की और चीज़ों को बहुत ही अच्छे तरीके से प्यार प्यार से समझेंगे और एनालाइज करने की कोशिश करेंगे, जिससे एग्जामिनेशन में हमने जो फैक्ट्स पढ़े हैं, हमने जो इन्फॉर्मेशन इनकलकेट करी है अपने दिमाग के अंदर, हमने जो कंसेप्ट्स बिल्डअप करे हैं, उनको हम लोग एग्जीक्यूट भी कर पाए। The executability is the most important part. It doesn't matter how much you read, if you are not able to utilize that in the examination hall in those 3 hours, then it's not gonna yield you anything. Main जो टारगेट है किसी भी एग्जामिनेशन में बैठने का वो यही है कि एग्जाम क्वालिफाई करना है, एग्जामिनेशन क्वालिफाई करके फोड़ करके अच्छी सीट लेनी है। उस टाइम पर फोकस सिर्फ वही होना चाहिए।
राइट। और ये सीरीज जो है ये उसी सेंट्रिसिटी के लिए बनाई गई है, तो इनको देखो, अच्छे से एनालाइज करो, स्किप मत करो, don't put backlog on you. Daily basis पर अपने टारगेट्स कंप्लीट करो। डेली नहीं हो पा रहे हैं तो सैटरडे संडे एकदम बफर रखो, वीकली टारगेट्स को फॉलो करो, लेकिन करो भाई। एक वीक का जो टारगेट है ना वो अगले वीक में मत लेके जाओ, उसको सैटरडे संडे बैठो, अभी सुलटाओ, खत्म करो, that's it. Thank you so much, मिलता हूं अगले सेशन में। जय हिंद।